नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का rationalworld में। फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था कि बुद्ध धम्म क्या है, ये सेकंड पार्ट है। इसमें हम लोग देखेंगे कि शंकर और जो बुद्ध धम्म में नाइन्थ सेंचुरी और एट्थ सेंचुरी इनके बीच जो वार हुआ था, जो Philosophical War हुआ था, वो वास्तव में क्या था। और ये हमेशा एक सोशल मीडिया में क्लेम किया जाता है कि शंकराचार्य ने बुद्ध धम्म को डिबेट में हरा दिया था। और उनकी कई किताबें हैं, जैसे ब्रह्मसूत्र है, उसका भाष्य किया हुआ है शंकराचार्य ने, और, और भी कई किताबें हैं जिसमें अक्सर हाँ ये दावा किया जाता है कि जो बुद्ध धर्म की कई सारी शाखाएं थीं उनका खंडन किया है इन्होंने। तो इसीलिए आज की वीडियो में हम इसकी पूरी डिटेल्स में देखेंगे कि शंकर ने किन-किन चीज़ों का खंडन किया था या नहीं किया था, या सिर्फ ये क्लेम भर है। इसकी फैक्ट चेकिंग भी आपको लगे हाथ हो जाएगी। और साथ में आपको ये भी जानने को मिलेगा कि बुद्ध जो धम्म है, जिसकी शुरुआत कहा जाता है कि बुद्ध ने की थी, बुद्ध से पहले भी पूर्व बुद्धों की भी चर्चा आती है, लेकिन यहाँ पे जो बुद्ध के परिनिर्वाण के महापरिनिर्वाण के बाद जो शाखाएं बढ़ती चली गई, उनसे जो स्ट्रगल हुआ था या उनसे जो वार हुआ था, Philosophical War हुआ था, उसकी हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए समय न गवाते हुए हम सीधे स्क्रीन पे आते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हुई थीं और क्या वास्तव में शंकराचार्य सफल हो पाए थे उसका खंडन करने में। सबसे पहले हाँ, ये Disclaimer है। ये जो रेफरेंस लिया है मैंने, ये बहुत एक अच्छी पुस्तक है, बहुत ही गहन research के माध्यम से बनाई गई है, लिखी गई है। इसको लिखा है डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात ने, बुद्ध और शंकर नाम से है। इसको आप लोग परचेज कर सकते हैं मूल निवासी मेगा मार्ट से, उसका लिंक भी मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में। अमेजन से भी आप परचेज कर सकते हैं, उसका भी लिंक मैं यहाँ पे प्रोवाइड करा दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि जो क्लेम है कि इन्होंने किन-किन चीज़ों का खंडन किया था, वो कहा जाता है कि इन्होंने सर्वास्तिवाद का, ये सारी बुद्ध मार्ग की शाखाएं थीं, उसका खंडन किया था, शून्यवाद का खंडन किया था, विज्ञानवाद का खंडन किया था, ये क्लेम किया गया है। अब वास्तव में ये किए हैं कि नहीं किए हैं, वो आज आप जब पूरा ये सेशन देखेंगे तब आप क-, खुद ही कंक्लूड कर पाएंगे कि सच्चाई क्या है, क्योंकि आप लोगों को तो पता ही है व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में, फेसबुक और ये सोशल मीडिया यूनिवर्सिटी में, और जो ये मुंह से गपागप इन लोगों के गप्पे हाँकने की आदत होती है, उसमें तरह-तरह की भ्रांतियां ये लोग फैला के रखते हैं।
तो इसीलिए हम आपको टू द पॉइंट ले चलेंगे, हर एक पहलू को दिखाएंगे और उन हर एक पहलुओं को दिखाने से पहले मैं आप लोगों को खुद ही ये चीज़ दिखा देता हूँ कि ये सर्वास्तिवाद क्या होता है, महायान क्या होता है, विज्ञानवाद क्या होता है। ये जितनी भी बौद्ध मार्ग की शाखाएं थीं, पहले आप खुद उनको जान लीजिए। जब खुद जान जाएंगे ना तो फिर आप समझ पाएंगे कि वास्तव में उसने इनका खंडन कर भी पाया था या नहीं। तो देखिए, सर्वस्तिवादी जो संप्रदाय है, इसको कहा जाता है कि बुद्ध के महापरिनिर्वाण के 100 वर्ष बाद वैशाली में द्वितीय संगीति आयोजित की गई। इसमें संघ जो है वो दो भाग में बंट गया था। ये संगीति जो है वज्जी वज्जीपुतक भिक्षुओं के विनय विरोधी आचार और उनकी सोने चांदी के प्रति लोलुपता के कारण आयोजित की गई थी। वैसे तो ये बात इन्होंने लिखी है, लेकिन आप लोगों को ध्यान रहे कि सिर्फ बुद्ध मार्ग ही एक ऐसा मार्ग है जिसमें जो बुद्ध के वचन थे उनको संरक्षित करने के लिए समय-समय पर संगीतियाँ होती थी। जैसे बुद्ध के परिनिर्वाण के चौथे महीने में पहली संगीति हुई थी और वहाँ पे जितनी भी बुद्ध की गाथाएं थी, जितने भी भिक्षुओं ने या भिक्षु संघ ने जो सुन रखी थी, उनको कंपाइल किया गया था। फिर जैसे-जैसे समय बीतता था और ऐसा देखा जाता था कि लोग थोड़ी अलग प्रैक्टिस करने लग रहे हैं या फिर डाउटफुल हो रहा है कि उनकी गाथाएं क्या हैं, बुद्ध की वाणी क्या है, या उन्होंने जो पिटक जिसको कहते थे त्रिपिटक, तीन भागों में अलग-अलग पिटक बनाई गई थी, पेटियां बनाई गई थी, इनमें कुछ दिक्कत तो नहीं आ रही है। तो फिर ये लोग संगीति करते थे और फिल्टर आउट कर देते थे। जब सब लोग एक साथ मिलते थे तो वहाँ पे जो डिसीजन आता था कि हाँ यही चीज़ ओरिजिनल है, फिल्टर आउट किया जाता था। बाकी कहीं पे ये देखने को नहीं मिला है, लोग ऐसे ही हवा में तीर मारते हैं। अब आज का जब आप सेशन देखेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि जो लोग कहते हैं ना कि हजारों हजारों साल से हम गाते हुए लेके ये आ रहे हैं, श्रुति स्मृति, सब आपको समझ में आ जाएगा कि कितनी बड़ी फकैती फकैतीबाज हैं ये लोग, कितना फकैती फेंकते हैं। ये इसका लाइव एग्जाम्पल है बुद्ध मार्ग के चौथे महीने में संगीति होती है बुद्ध के परिनिर्वाण के, और ठीक फिर उस सौ साल बाद होती है। क्यों होती है? तो यहाँ से मार्ग जो है दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है। लोग जो है अलग प्रैक्टिसेस पे जाने लगे, तो फिल्टर आउट करने के लिए ये चीज़ें आई। अब उसमें जो है जो बौद्ध भिक्षु वगैरह थे, एक तो बुद्ध की मार्ग पे चलते थे और जो दूसरे लोग शामिल हो जाते थे ना कि हाँ बुद्ध का मार्ग है तो दनादन जैसे लड्डू बट रहा है, जाके शामिल हुए जा रहे हैं, शामिल हुए जा रहे हैं। तो कुछ लोग ऐसे भी होते थे जो शामिल तो हो जाते थे, लेकिन उनके अंदर पूरी तरह से जो एक्चुअल जो कहते हैं ना बुद्ध की जो शिक्षाएं हैं वो नहीं आ पाती थी, तो इसीलिए दिक्कतें आती थी। तो इसको फिल्टर आउट करने के लिए ये लोग संगीति करते थे। तो जब ये संगीति हुआ, इसका आयोजन कराया था यश कांकड़ पुत्र ने, और इसमें जो है विनयवादी और सोने चांदी से परहेज करने वाले भिक्षु अस्थविर कहलाए। यहाँ पे देखिएगा दो भाग में बंट गया था बुद्ध मार्ग। एक था कि जो लोग सोने चांदी को वो हटा दिए, जैसे बुद्ध ने, मैंने पिछले स्ट्रीम में दिखाया था एस जे एल सिक्सटी एट में जो फर्स्ट पार्ट है कि बुद्ध ने पंचशील दिए थे गृहस्थों के लिए, आम जीवन के लोगों के लिए, और जो भिक्षु संघ था उसके लिए पूरे दस सील थे, जिसमें से दसवां जो पॉइंट था या नौवां पॉइंट था, आप लोग देख लीजिएगा, ये था कि सोने चांदी से इन्हें परहेज रखना है। तो वहां पे कुछ ऐसे भी बौद्ध भिक्षु आ गए जिनको सोने चांदी रखने की चाहत भी बढ़ गई थी। तो इसीलिए यहाँ पे ना दो भाग में बट गया। जो लोग नहीं उस पहले वाले पॉइंट पर चले कि नहीं हम सोने चांदी से परहेज करेंगे, हमें धन की चाहत नहीं होनी चाहिए, हम लोग भिक्षु हैं, तो उनको अस्थवीर कहा गया। और जो लोग इन चीज़ों को भी, धन संपदा को भी लेकर चलने के हक में थे, उनको महासंघिक भीड़वादी कहलाए। अब महासंघिक जो थे ये थोड़ा सा अब अलग हो रहे हैं, यहाँ ध्यान दीजिएगा भिक्षु संघ का। वो अपना स्वतंत्र साहित्य रचना शुरू कर दिए, क्योंकि भाई जो पहली संगीति हुई थी वहां पे जो चीजें इकट्ठी हुई थी उसमें तो सोने चांदी रखने की बात ही नहीं थी। तो जब जहां से जो नया चीजें गढ़ रहा है ना, तब समझ जाइए कि वो कुछ मिलावट कर रहा है, कुछ अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए कुछ चीज उसमें घुसाने की कोशिश कर रहा है। जैसे बाद में आप देखिए शंकर आया, चाहे उसके बाद से वैष्णव आया, या फिर देखिए 1875 में आर्य समाज आया, ये सब क्या कर रहे थे, अपनी कुछ मिलावट कर रहे हैं, अपना कुछ नया उसमें खोज रहे हैं स्वार्थ पूर्ति के लिए। तो इससे भी आप पहचान सकते हैं कि ये सब मिलावटी लोग हैं और कैसे अपनी स्वार्थ की पूर्ति के लिए ये लोग मिलावट करके कुछ नया खड़ा कर देते हैं। अब क्या हुआ यहाँ पे कि महासंघिकों ने अपना स्वतंत्र साहित्य उसी समय रचना शुरू कर दिया था। उसकी निंदा और आलोचना अस्थिरवादी दृष्टि से दीपवंश में मिलती है। दीपवंश एक किताब है बुद्ध मार्ग की, और वहां पे आप देखेंगे कि उस किताब में इन बातों की चर्चा हुई है। और हालांकि उसको बहुत अच्छा किताब किसी भी जो स्क्रिप्चर है नहीं माना जाता है, लेकिन आपको पता है कि जब भी आप इतिहास के बैकडोर में घुसते हैं तो आपको स्क्रिप्चर्स के माध्यम से ही बहुत कुछ निकालना पड़ता है कि अच्छा क्या-क्या हुआ था, तो उससे थोड़ा-थोड़ा आपको आइडिया लगता है। तो ये चीज़ देखा गया है कि वहाँ पे इन बातों की चर्चा हुई है। अब ये दो संप्रदाय आगे अनेक संप्रदायों और शाखाओं में बट गए। बटेगा ही बटेगा, वो तो नियम है। जब science आया था शुरू में, आज science की कितनी ब्रांचेज हो गई हैं, लेकिन सब की सब जो है मूल पॉइंट को जरूर मान रही हैं। उसी तरह से ये जितनी भी शाखाएं बढ़ती थी, लेकिन मानते सब बुद्ध को ही थे। ये बात याद रखिएगा, ये मत सोचिएगा कि ये अपना अलग ही कुछ ले चल रहे हैं। तो अशोक के समय में ईसा पूर्व 274 232 इस ईस्वी तक, मतलब ईसा पूर्व तक, इनकी संख्या 18 हो गई थी। 12 संप्रदाय अस्थिरवादियों के तथा 6 संप्रदाय महासंघिकों के। ये ध्यान रखिएगा कि जब सम्राट अशोक थे उसी समय से इनकी शाखाएं जो हैं, या हम कह सकते हैं जो स्कूल हैं, वो 18 हो गए थे, 18 पार्ट में डिवाइड हो चुके थे, जिसमें से 12 जो हैं वो इनके पक्ष में थे। किनके पक्ष में थे? जो सोने चांदी रखने से परहेज करते थे, धन संपदा नहीं रखते थे। लेकिन 6 ऐसे भी संप्रदाय इनके बंट चुके थे उस समय जो धन रखने की भी कोशिश करते थे। आपको याद होगा कि 10वीं सदी में जो गजनी लूट के ले गया था मंदिरों को, ये तो ये आप सोच रहे होंगे कि आज जो उस समय के ब्राह्मण थे वो कहाँ से धन रखने लगे थे, इन्हीं की औलादे थे। आगे देखते जाइए, मैं पूरा आज काला चिट्ठा खोल दूंगा। बहुत लोग सोचते हैं कि बुद्ध मार्ग अलग है और ये जो आज का शैव बौद्ध और शाक्त जो निकले हैं ये अलग है, कुछ अलग अलग नहीं है, सब इन्हीं की औलादें हैं। ये देखिए यहाँ से चीज़ें आपको समझ में आती चली जाएंगी, कैसे कैसे डिवीजन हुआ है बाद में और कैसे आज का जो हिंदुइज्म जो खड़ा किया गया है किस तरह से बुद्ध की कब्र पे खड़ा किया गया है। अच्छा Amit Kajla Kajla thank you, thank you आपको सुपर स्टिकर के लिए। तो अब इसके बाद से क्या होता है <clears throat> कि ये जो स्थिरवादी थे ना, इनके जो बारह संप्रदाय थे, इन्हीं में से एक था सर्वास्तिवादी, जिसका कहा जा रहा है कि इसकी ये आलोचना किए थे। कौन किए थे? शंकराचार्य। इसी के बारे में बताया जा रहा है। तो एक चीज तो आपको समझ में आ गया कि ये सोना चांदी भले ही नहीं रखता था, बारह संप्रदाय में से था ये भी, तो नहीं रखता था। यही आगे चल के वैभाषिक संप्रदाय कहलाया, जो कहा जाता है ना, जो मेन फोर पार्ट में जो डिवाइड किया गया है बुद्ध मार्ग को वैभाषिक, उसी में से यही जो है ना वैभाषिक कहलाया है आगे चल के। अब क्या हुआ कि जो सम्राट अशोक थे ना, इन्होंने यहाँ पे देखिए अशोक लिखा गया है, अशोक लिखा गया है, इसको मत समझिएगा कि ये है। एक्चुअल में क्या होता है कि भारत का इतिहास इतनी बुरी तरह से बर्बाद कर दिया गया है ना, यहाँ पे पाली में जो स होता है ना, दंती स, वह होगा, ये तलाब्य स लिख दिया गया है। लोग लिखने लगे हैं, क्या करेंगे, इतिहास ही बर्बाद कर दिया है। सम्राट अशोक लिखवा के गए थे तलाब्य स, नहीं ये दंत स, और सब लोग जो है तलाब्य स तलाब्य स लिख लिख के बर्बाद कर दिए हैं। वही चल रहा है, तो यहाँ भी वही लिखा हुआ है। तो उनके द्वारा अब जो बुद्ध मार्ग है उस सम्मान किया गया था सम्राट अशोक के द्वारा, तो इसीलिए जो है ये चीज़ें जो है अपना स्वतंत्र अस्तित्व भी पकड़ने लगे। अब इतने स्कूल थे बारह और अठारह जो थे इनके स्कूल्स, ये इसी तरह से आगे बढ़ने लगे। अब हुआ क्या था कि सम्राट अशोक ने एक इंस्क्रिप्शन भी लिखवाया है। उस इंस्क्रिप्शन में उन्होंने फटकार भी लगाई है। आप अगर sciencejourney पे वीडियो 87 देखेंगे ना, 89 देखेंगे, तो उसमें आपको पता चल जाएगा, और वीडियो 90, उसमें वो इंस्क्रिप्शन में साफ-साफ दिखाते हैं, डांटते हैं, कहते हैं कि अगर तुम लोग फूट आपस में डालोगे ना, जो विद्रोह करोगे संघ में, तो उनको जो है मैं निकाला तो दूंगा ही दूंगा, सफेद कपड़े पहना के बाहर भगा दूंगा, तड़ीपार कर दूंगा। तो उसमें वो इंस्क्रिप्शन में बाकायदे दंड का प्रावधान भी किए हैं कि अगर फूट डालो ये सब काम करोगे तो। तो अब जब इतनी सारी शाखा हो गई सम्राट अशोक के समय में, तो सबसे बड़ा समस्या पता है क्या खड़ा हुआ? जब सौ मुंह होता है ना तो हजार तरह की बातें चलने लगती हैं। बस यही प्रॉब्लम हुई थी उस समय। एक्चुअल में बुद्ध के वास्तविक उपदेश क्या है उसी में झोल होने लगी कि भैया जो है वो अपने स्कूल अपनी ही ब्रांच खोल के चला रहा है, आप किसको माने सही, कौन सही है। तभी उन्होंने लिखा था वो इंस, वो इंस्क्रिप्शन लिखवाया था इनको हड़काते हुए कि फूट वूट मत डालो, एक रहो। तो पाटलिपुत्र में अशोक के समय में बुद्ध ने बुद्ध पर महापरिनिर्वाण के टू थर्टी सिक्स वर्ष बाद तीसरी संगीति मिलाई बुलाई गई और जिसकी अध्यक्षता मोगली तिस्स ने की थी। तो ऑफ कोर्स करना ही पड़ेगा, फिर से फिल्टर आउट। मैंने जैसा बताया कि बुद्ध मार्ग की खासियत थी कि जब भी इनमें कुछ गड़बड़ी ये लोग फेस करते थे ना कि अच्छा कुछ अलग बातें हो रही हैं, तो ये लोग तुरंत संगीति करवाते थे। जो भी उस समय का तत्कालीन राजा होता था, पूरे भारत से और श्रीलंका और जो भी बुद्धिस्ट वगैरह देश थे, सबके विद्वानों को बुला के इकट्ठा कर देता था। इवन हर्षवर्धन जो थे उनके समय में जो ये आया था, ह्वेनसांग आया था, उसने भी इस बात को मेंशन किया है कि हर्षवर्धन जो है सेवेंथ सेंचुरी में भी संगीति करवाए थे। उस समय तक ये परंपरा थी बौद्ध मार्ग की कि अगर कुछ भी इधर उधर इनको लगता था ना कि कुछ चीज़ खो रहा है, कुछ चीज़ ऐड हो रहा है, तुरंत फिल्टर आउट करने के लिए सबको बुला के बैठा देते थे। भाई सारे के सारे बौद्ध भिक्षु लोग, विद्वान लोग बैठ जाइए, डिसाइड कीजिए क्या सही है क्या गलत है, फिर हम इस चीज़ को आगे कम ले चलेंगे। तो ये चीज़ होती थी, ये परंपरा थी इनकी। अब जो सोचिए जिनके यहाँ कभी कोई संगीति ही नहीं हुई, जिसको दूसरे ने ना किसी देखा, ना राजा ने सुना, ना किसी शूद्र वैश्य ने सुना, ना किसी दूसरे लोग ने सुना, जो ऐसे ही हवा में तीर मारते हैं कि नहीं जी हमारे बाबूजी पीढ़ी दर पीढ़ी साढ़े तीन हजार साल से साढ़े चार हजार साल से लेके आ रहे हैं, सबूत मांग दो तो ऐसे लगता है कि जैसे किसी ने चड्डी पकड़ के नीचे खींच दी हो, तो सबूत मत मांगना भाई। लेकिन यहाँ पे सबूत है, ये संगीति कराते थे, इनके सारे ऑथेंटिक सबूत हैं। तो ये देखिए, ये मैं कहने का मतलब ये है कि कोई भी चीज़ जो कहता है ना कि हम गा के लेके आ रहे हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी ढो के लेकर आ रहे हैं, तो कितनी सारी चीजें ना बीच में घुस जाती है, गड़बड़ हो जाती है, फिल्टर आउट करना पड़ता है। अरे भाई साहब, आप कार ले लीजिए, आप बाइक ले लीजिए, आप घर का कोई मैकेनिकल सामान ले लीजिए, सर्विसिंग नहीं कराइएगा ना छः महीने चार महीने जो भी उसका टाइम ड्यूरेशन है, तो खराब होना ही होना है। अरे मोबाइल ही ले लीजिए आप, दो साल तक कितना सॉफ्टवेयर ही, एक साल में तो सॉफ्टवेयर कहाँ से कहाँ पहुंच जाता है, अपग्रेड हो हो के वो भी बेकार हो जाती है। तो यही चीज़ यहाँ पे भी था। तो इसीलिए वो जो थियरी कहता है ना कि हम सीधे चौदहवीं सदी में लिखे थे, उससे पहले हम लोग नहीं लिखते थे, मुंह से लेकर आए थे, वो सब बकवास चीज़ है, है ही नहीं।
अरे मुहम्मद तक मरे थे, उनके बाद से कुरान को लिखने की जरूरत पड़ गई थी, इकट्ठा कर करके उनके सौ साल के अंदर ही किताब कंपाइल करने की जरूरत पड़ गई थी। जो भी कहा जाता है कि उसके बाद के जो आए थे वो। तो इसीलिए ये जो थियरी है ना कि साढ़े तीन हजार से ढो के लाए थे, वो एकदम बकवास है, बेकार है और आपको मूर्ख बनाया गया है। तो देखिए अब यहाँ पे क्या होता है कि ये जो था सर्वस्तिवाद और अस्थिरवाद, इन दोनों की जो अलग हो गए थे, उसी समय अलग हो गए थे। और सम्राट अशोक के बाद से तो वहाँ से एक नई ब्रांच भी आ गई थी, उसको महायान कहा जाता है। तो यहाँ पे जब सम्राट अशोक के समय में जो तिस थे ना, उन्होंने एक किताब लिखी जिनको कहा जाता है कि उसमें इस सर्वस्तिवाद की कड़ी आलोचना किए थे। तो वो भी एक सबूत है कि इनमें जब अलग-अलग शाखाएं थी ना और ज़्यादा तीन पाँच करती थी, कुछ गड़बड़ बताती थी, तो जो मेन इनकी ब्रांच था, जो सम्राट अशोक जो है मेन माने थे अस्थिरविद का ही जो मेन ब्रांच था, भले ही बारह गो उसकी अलग शाखाएं हो गई थी और उसी में से ये भी था सर्वास्तिवाद, लेकिन माने थे वो सिर्फ मेन को ही, बारह में से जिस मेन को माने थे कि यही ओरिजिनल है, उसके अध्यक्ष थे मोगलीपुत्र तिस, और उन्होंने एक किताब उसी समय लिखी है कथावत्थु की, उस किताब का नाम है। और ये कथावत्थु आज भी जो बुद्ध मार्ग का जो तीन पिटक है, जो तीसरा पिटक है अभिधम्म पिटक, उसके जो सात ग्रंथ है उसमें से एक ग्रंथ वो माना जाता है। क्या नाम है उसका? कथावत्थु। उसमें उन्होंने चर्चा की है कि उनके समय में सर्वस्तिवाद आ गया था सम्राट अशोक के समय में, और उसमें क्या-क्या चीजें गलत है उसकी आलोचना किए हैं उसमें। अब यही सर्वस्तिवाद जो है ना आगे चल के सौतांत्रिक कहलाता है। चलिए अब क्या होता है कि ये डिवीजन आप देख रहे होंगे साफ-साफ कि पहला संगति हुआ तो जो ओरिजिनल चीज थी वो आ गई थी। दूसरी संगति जब हुई तो दूसरी संगति के बाद से मिलावट होनी शुरू हो गई थी, अलग-अलग अपनी ब्रांच बनाने शुरू हो गए थे। इसमें भी लिखा हुआ है कि जो जब दूसरी संगति हुई तो उसके बाद से ये जो 18 स्कूल थे ना, इनके जो बीज पड़ने शुरू हो गए थे अलग होने के, वो चीज शुरू हो गई थी। और ये बताते हैं कि यहाँ पे वज्रयान और तंत्रयान भी आगे चल के इन्हीं में से निकला है। ये वज्रयान और तंत्रयान की सबसे ज्यादा आलोचना होती है। क्यों होती है कि ये जो आए तो हैं बाद में, सेवेंथ एट्थ सेंचुरी में ही ये आए हैं, लेकिन इनमें जो है ना यंत्र मंत्र तंत्र मध्य स्त्री हठ योग ये सारी चीजें आ गई थी। ये सारी चीजें तो बौद्ध मार्ग में मना है, ये विकृति थी, ये बाद में आ गई। लेकिन इसकी बीज जो है ना, मतलब कहा जाता है कि कहीं ना कहीं बीज पहले से मौजूद होता है तभी ये चीज आता है। तो ये उसी समय से फूट पड़नी शुरू हो गई थी दूसरी संगति के बाद। और तीसरी संगति में तो साफ ही महायान अलग हो गया था, और जिसके ये पार्ट बाद में आगे चलकर बने, पार्ट बने या उससे भी खंड होकर आगे निकले थे। तो एक बड़े वो हुए हैं, विद्वान हुए हैं, डॉक्टर भरत सिंह उपाध्याय, ब्राह्मण हैं और शैव संप्रदाय के बड़े समर्थक हैं। मतलब ये मत समझिएगा कि बुद्ध मार्ग के समर्थक है, शैव संप्रदाय के बड़े समर्थक हैं। बड़ा उनका मान सम्मान करते थे शंकरा का।
वो क्या लिख रहे हैं कि यह वज्रयान ही भारत में बौद्ध धर्म के प्रति अश्रद्धा का प्रधान कारण हुआ। सब लोग जानते हैं भाई। यद्यपि बौद्ध धर्म के आर्य सनातन धर्म में नाम रूप खोकर विलीन होने के बीज तो उसी समय बोए जा चुके थे। तो ऑफ कोर्स ये तो बात सही ही है कि आपका जो ये सनातन और आर्य धर्म जो आया है उन्हीं में से आया है, इसी में से तो आया है, वज्रयान से ही तो बना है। वही तो तंत्र मंत्र रचे, मंत्र आपको तो आती नहीं थी, मंत्र तो ये तंत्रयानी आपको सिखाए हैं तंत्र मंत्र, तब जाके आप जो है वेद के मंत्र बनाना शुरू किए हो। मंत्र आपको कहाँ आते थे? पूरा का पूरा आपने अथर्ववेद में भूत प्रेत और डायन पिशाच और जो खड़ा कर रखा है तमाशा, कहाँ से आपने लिया है ये सब? अब बताइए आप कहाँ से लेकर आए हैं? जितना किए हैं उससे पचास गुना आप लोग आगे निकल गए, ये बात ही नहीं बताएंगे। तो चलिए, जब महायान धर्म का उदय हुआ और भगवान बुद्ध को कुछ कुछ अवतार का रूप स्वरूप प्रदान कर दिया गया था। जी हाँ, ये तो बात बिल्कुल सही है कि महायानी जो है ईसा से सौ साल पहले अस्तित्व में आए थे। ये वही समय था जब भारत में शक आ गए थे और कुषाण भी आने शुरू हो गए थे, पहल्लव वगैरह थे, उससे पहले ग्रीक आए थे। इनका जो कॉम्बिनेशन बना ना, इन्हीं लोगों ने जब बुद्ध मार्ग को एक्सेप्ट किया उसी समय एक नई ब्रांच निकल के आई थी महायान। इसी महायान से ये सब तंत्रयान और वज्रयान निकले हैं। ये मूल स्रोत नहीं है बुद्ध मार्ग के, बुद्ध से कुछ इनका लेना देना नहीं है। ये सब अपनी दुकान खोल के बैठे हुए थे। और ये भी एक दुकान खुल गई महायान की। ये जो विदेशी आए एक्सेप्ट भी कर लिया, लेकिन किए क्या थे वो आगे मैं बताऊंगा आगे क्या इन लोगों ने घालमेल की थी, अभी देखते जाएं आप लोग। तो महायानी, अब जब महायान बना ना, तो महायान का सर्वस्तिवाद से इन दोनों पर लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया था। और आपको अभी कुछ बड़ा इंटरेस्टिंग चीज बनाऊंगा, बताऊंगा, अभी देखते जाइए आप लोग। ये दोनों आपस में लड़ पड़े, महायानी और सर्वस्तिवादी। तो यहाँ पे लिखते हैं कि जो महायानी थे वो क्या करते हैं कि सर्वस्तिवादी को कहते हैं कि तुम जो है ना बुद्ध धर्म के विकृत रूप हो, तुम बुद्धिस्ट नहीं हो, ये महायानी कहते थे। अच्छा, जो सर्वस्तिवाद था इसका क्या था कि कई सारे ऐसे आचार्य लोग थे जिसमें से एक अश्वघोष भी थे। अश्वघोष पहले सर्वस्तिवादी थे और सर्वस्तिवादी जो थे ना, इन्हीं लोगों ने संस्कृत का इजाद किया था। ये पॉइंट मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था कि सर्वस्तिवादी जो थे इन्हीं लोगों ने संस्कृत पे पहली बार काम किया। कंप्लीट संस्कृत नहीं था, वो कंप्लीट संस्कृत नहीं था, पाली प्राकृत जो है ना उसको ये लोग संस्कारित कर रहे थे, यहाँ से शुरुआत हुई थी। ये चीज ध्यान देने वाली बात है। अच्छा, अश्वघोष जो थे वो बाद में जाकर इसमें घुस गए महायान में। पहले दोनों में लड़ाई हुई, अब बाद में दोनों ने हाथ भी मिला लिया था, सर्वस्तिवाद ने भी और महायान ने भी। और जैसे आपने देखा होगा अटल बिहारी वाजपेयी पहले किसमें थे? थे तो ब्राह्मण ही, पहले किसमें थे? वामपंथी थे। अब वामपंथी से किसमें शामिल हो गए थे? अपना पार्ट टू संघ में शामिल हो गए थे। ब्राह्मण की पार्टी है दोनों के दोनों। यही चीज यहाँ भी चल रहा था। ये पहले सर्वस्तिवादी थे, दोनों झगड़ा किया आपस में, और फिर जो है ये दोनों आपस में चेंज भी हुए। देखिए क्या लिखते हैं, दोनों के इस संघर्ष के परिणाम स्वरूप अनेक सर्वस्तिवादी आचार्य महायानी होते गए। अश्वघोष के संबंध में यही बात हुई, वे सर्वस्तिवादी से महायानी बन गए। बाद में असंग और वसुबंधु भी इसी तरह से महायानी बने। सुन लिया आपने? अच्छा, ये जो सर्वस्तिवादी अब जो थे, इनका आप सुनिए, इनकी थियरी क्या थी। ये कहते थे सब है, जो जो कह रहा है वो सब चीज है। अब महायानी कहते हैं कि कुछ भी नहीं है। वो तो यहाँ तक कहते थे कि जो बुद्ध हैं वो भी नाम मात्र हैं, है कुछ नहीं, वो भी नाम मात्र है। तो सर्वस्तिवादी कहते थे सर्वमस्ती मतलब सब है, और महायानी कहते थे सर्वशून्य मतलब सब शून्य है। ये दोनों की थियरी थी, इसी में दोनों लड़ते झगड़ते थे, थे दोनों भाई। अब आपने एक किताब सुनी होगी, बड़ी फर्जी किताब है जिसको कहा जाता है ललित विस्तर, जिसके नाम पर जो है जो राइट विंग जो है दिन रात कूदते रहता है, राइट विंग या लेफ्ट विंग के भी जो आलोचक लोग हैं इसी किताब को लेकर कूदते रहते हैं। ध्यान दीजिएगा, ये बुद्ध मार्ग की किताब ओरिजिनल वाली नहीं है। ये, ये इन्हीं, ये जो देख रहे हैं ना आप सर्वस्तिवादी, जिसको कह रहा है कि तुम बुद्ध ब्रांच की शाखा नहीं हो, आई महायानी जो है ये कह रहा है कि दोनों आपस में झगड़ रहे हैं, इनकी किताब है ये ललित विस्तर। तो कुछ लोग क्या सोच लेते हैं कि नहीं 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 ये बुद्ध की बात हो रही है, उसमें लिखा है ना बुद्ध की बात हो रही है। अरे बुद्ध की बात नहीं हो रही, सब अपनी अपनी किताब लिख के बैठे हुए हैं। अगर कोई ललित विस्तर से बुद्ध की आलोचना कर रहा है तो ऊपर मुंह करके अपने मुंह पे ही थूक रहा है। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? बुद्ध का धम्म क्या था वो फर्स्ट पार्ट में मैं बताया हूं, जिसको डाउट है जाकर देख लीजिएगा। यहाँ पे जो मैं बता रहा हूं आपको, ये किताब किसकी है, तो इन महायानियों की है। देखिए क्या लिखता है, नालंदा में दोनों संप्रदाय कौन कौन, तो ये जो सर्व सर्वास्तिवादी थे ये और महायानी, ये दोनों एक दूसरे से मिल गए। दोनों में काफी आदान प्रदान हुआ। ललित विस्तर जो महायानी साहित्य माना जाता है, पहले सर्वास्तिवादी संप्रदाय के अनुसार बुद्ध की जीवनी ही था। सुना आपने? यही सर्वास्तिवादी जिसको सम्राट अशोक ने बाहर निकाल दिया था कि तुम लोग फूट डाल रहे हो संघ में, जो बारह स्कूल थे उसमें से बाहर निकाल दिया था, माना नहीं था उसको। ये जो है बाद में जब संस्कृत में लिखावट शुरू की है, कंप्लीट संस्कृत नहीं था, जिसको संकर संस्कृत कहा जाता है, जिसमें संस्कृत के कुछ कुछ शब्द मिलते हैं, और बाद में जब दसवीं ग्यारहवीं सदी के बाद से प्रॉपर लिखावट होने लगी ना, तो लोग इसी किताब को पहले शंकर संस्कृत में लिखे थे, बाद में कंप्लीट संस्कृत में लिखना शुरू कर दिए।
आज के जो धूर्त हैं वो क्या सोचते हैं कि जो तेरहवीं चौदहवीं सदी में ये लिखा गया, उसके पहले शंकर संस्कृत में लिखा था, तो ये क्या सोचते हैं कि ललित विस्तर आज संस्कृत में है तो ये सीधे सीधे ना तीसरी चौथी सदी में भी संस्कृत में ही लिखा गया। शंकर संस्कृत का नाम ही नहीं लेते हैं। शंकर संस्कृत का मतलब ये होता है कि जब पाली को चेंज किया जा रहा था, मतलब वो संस्कारित किया जा रहा था, कंप्लीट नहीं बना था संस्कृत, वो चीज। तो अब जिस पर ऑलरेडी ये दावा है सर्वस्तिवादी पे कि तुम तो बुद्धिस्ट ही नहीं हो, वो जब किताब लिखेगा तो आपको क्या लगता है सही चीज लिखेगा? कुछ ना कुछ अपनी फर्जीपना जरूर लिखेगा। तो ये सपना वाली आप बात सुनते हैं ना कि बुद्ध की माँ को सपना आ गया था, उसमें उन्होंने देख लिया था, हाथी को देख लिया था कि भाई हाथी जो है वो क्या कर रहा है, हाथी उनके गर्भ में सोई हुई हैं, गर्भ में कुक्षी में प्रवेश कर रहा है। ये सब बातें आपने दो जगह सुनी होगी, एक ललित विस्तर में सुनी होगी और दूसरा कहाँ सुना होगा, बुद्ध चरितम में सुना होगा। बुद्ध चरितम किसकी किताब है? अश्वघोष की। और अश्वघोष पहले क्या था? यही सर्वस्तिवादी था, फिर किसमें गया? महायान में गया। तो महायान की दोनों किताब है, सर्वस्तिवाद की ही ये दोनों किताब है, जो किसमें लिखी है? पाली में नहीं, संस्कृत में लिखी है। ललित विस्तर, बुद्ध चरितम, इन्हीं दोनों में सपने की बात लिखी हुई है। नहीं तो अच्छा, वो बात भी कहते हैं ना कि बुद्ध जब थे तो आशीर्वाद देने के लिए आया था एक ऋषि, आशीर्वाद दे दिया कि तुम ये बनोगे, वो बनोगे, हई बनोगे, भविष्यवाणी कर दिया। ये सभी बात इन्हीं में लिखी हुई है। तो साथियों, आप लोगों को अच्छे से पहचानने की जरूरत है कि आपकी जो जितने भी क्लेम किए जाते हैं सोशल मीडिया में, ये बुद्ध मार्ग की किताब के नहीं हैं। ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये बुद्ध मार्ग की किताब के नहीं हैं। ये उनकी जो ब्रांचेज बाद में बनी हैं, जिन पर आरोप है कि तुम लोग तो बुद्धिस्ट भी नहीं हो, जिनको सम्राट अशोक ने बाहर निकाल दिया था, उनके जो औलादे थी वो सब फर्जी ये सब किताबें लिखी हैं। सपना, ज्योतिष, पहले से ही भविष्यवाणी करना, इस तरह की बातें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये सर्वास्तिवाद जो था, हाँ देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ, अश्वघोष के ग्रंथ बुद्ध चरितम और सौंदर्य नंदन श्रावस्तीवादी परंपरा के हैं, परंतु उनमें महायान की शिक्षाओं का प्रथम बार दर्शन होता है। त्रिपिटक में कहीं नहीं लिखा हुआ है कि बुद्ध की माँ को सपना आया था, कहीं नहीं मिलेगा, यही फर्जी किताबों में मिलेगा। सर्वस्तिवाद के दो प्रधान केंद्र थे, मथुरा और कश्मीर। वैसे खुद सर्वस्तिवादी कई प्रकार के थे। वसुबंधु ने चार प्रकार के सर्वस्तिवादी गिनाए हैं। अब देखिए सर्वस्तिवादी भी चार तरह के हैं, कितना डिवीजन होते जा रहा है, ये बहुत ध्यान से जानने की बात है। अच्छा, इसके बाद से जो है महायान शाखा है, इसके बारे में भी जान लीजिए कि महायानी क्या होते हैं।
तो महायान का कहना था कि बुद्ध ने अनेक यानों की बात कही है। त्रिणी यानानी उपदर्शयामि, ये संड पुंडरिक में लिखा हुआ है, सरधम पुंडरिक में लिखा हुआ है। जबकि पाली त्रिपिटक से हमें पता चलता है कि बुद्ध ने एक ही यान सिखाया था। याद रखिएगा पाली त्रिपिटक, ये जो बाद में लिखे हैं ना ये लोग त्रिपिटक, त्रिपिटक मत पढ़िएगा, त्रिपिटक पढ़िएगा, दोनों में अंतर होता है। जब त्रिपिटक पढ़िएगा तो समझिएगा कि कोनो ब्राह्मण जो है प्रॉपर हिंदी अनुवाद कर ओर के पूरा मिलावट कर दिया है। ब्राह्मण को ब्राह्मण लिख देगा, त्रिपिटक को त्रिपिटक कर देगा, तो उसमें आप फंस जाएंगे स्वर और व्यंजन में। तो पाली त्रिपिटक से हमें पता चलता है कि बुद्ध ने सिर्फ एक ही यान सिखाया था। ये जब महायान बना ईसा से सौ साल पहले, जब ये शक और पहलव कुषाण वगैरह आने शुरू हो गए, जब ये इसका अस्तित्व आया, तब ये एक नई गाथा गा रहा है कि अनेक यानों की बात कहे हैं। सुन लिया आपने, यहीं से डिवीजन स्टार्ट हो गया था। अब <clears throat> और ये क्या कहता है कि बुद्ध ने एक ही यान सिखाया था और वह था आर्य अष्टांगिक मार्ग, मतलब आर्य अष्टांगिक मार्ग। आर्य मतलब मत समझिएगा कि आर्य की बात हो रही है, आर्य लिखा जाता है, हिंदी में आर्य लिखा हुआ है। तो बुद्ध ने सिर्फ एक यान सिखाया था अष्टांगिक मार्ग, और उन्होंने इसे विशुद्धि का एकायन मार्ग कहा है। लेकिन ये जो है ना सब महायानी, इन्होंने नया खोल दिया कि नहीं नहीं, उन्होंने कई सारे यानों की बात की है, इसलिए ताकि अपना एगो ब्रांच खोल ले, किसके नाम पर? बुद्ध के नाम पर। देखिए इसके विपरीत महायानी कहते हैं त्रिणी यानानी श्रावक यानंग प्रत्येक बुद्धायान महायान यच्छति। ये नागार्जुन जो था ना, महायान शाखा का था, साउथ का था ये, साउथ का कहा जाता है कि दक्षिण के थे ये, आके यहाँ पे बुद्धिस्ट बने थे, बहुत बड़े बुद्धिस्ट स्कॉलर थे, लेकिन ये महायान शाखा के थे। तो ये जो नागार्जुन के नाम पर जो किताब आई है, नागार्जुन कृत धर्म संग्रह, उसमें कहा गया है ये अपनी एक नई ब्रांच बना रहे हैं महायान की, शून्यवाद इन्हीं का दिया हुआ कहा जाता है। तो वो अब कह रहे हैं नहीं नहीं, बुद्ध ने जो है ना कई सारे यान की बात की है, ताकि इनका भी एक स्कोप खुल जाए, एक उनके नाम पर अपना स्कूल खोल लें। अब ये लिखते हैं कि उनका कहना है कि बुद्ध के समीपी शिष्य, जिनका पाली त्रिपिटक में स्थविरवादी परंपरा में उल्लेख है, साधारण योग्यता के व्यक्ति थे, इसीलिए उन्हें चार आर्य सत्यों और नीतिवाद का उपदेश दिया गया। सुन लीजिए, ये ये घालमेल हो रहा है यहाँ पे। नागार्जुन जो है अपनी दुकान चलाने के लिए यहाँ पे ये बात कह रहे हैं कि जो बुद्ध के समीप के जो लोग थे ना, उनकी बुद्धि बहुत ज्यादा नहीं थी, तो जो पहली संगीति में बुद्ध ने कहा था उनके लिए अलग कहा था, और कुछ लोगों के लिए उन्होंने गुप्त संदेश दिया था, ये बता रहे हैं। अब ये गुप्त संदेश देखिए तीसरी संगति में, महायान तीसरी संगति के बाद आया है।
महायान जो है तीसरी संगीति के बाद आया है, लेकिन दो संगीति हो चुकी है, तब तक गुप्त ज्ञान छुपा हुआ था, अब तीसरी संगीति में अचानक से टपक पड़ता है। तो <clears throat> यहीं से आप समझ सकते हैं कि किस तरह से ये लोग अपनी दुकान चलाने के लिए नई-नई बातें कह के और बुद्ध मार्ग में मिलावट कर रहे थे, या यूँ कहें कि उनकी अपना एक अलग संप्रदाय बना रहे थे। तो ये देखिए क्या लिखते हैं कि जो प्रत्येक बुद्ध थे अर्थात अन्य अपने पुरुषार्थ से जिनमें बुद्धत्व प्राप्त करने की क्षमता थी, परंतु दूसरों को उपदेश देकर उन्हें बुद्धत्व के लिए अग्रसर करने में जो अक्षम थे, उन्हें तथागत ने कुछ और ऊपर का उपदेश दिया। परंतु उन्होंने अपना गुहतम मतलब अति गुप्त उपदेश कुछ चुने हुए योग्य योग्यतम शिष्यों को दिया जो बोधिसत्व थे, जिनकी परंपरा को परिवर्तित करने का दावा महायान करता है। ये महायान अपनी एक नई कहानी गढ़ रहा था ईसा से सौ साल पहले, ईसा से सौ साल भी पहले नहीं, ये ईसा के पहली और दूसरी शताब्दी में थे ये नागार्जुन, तब ये कहानी चल रही थी। बुद्ध के मतलब 600 साल बाद, 700 साल बाद एक नई कहानी गढ़ी जा रही है कि बुद्ध ने कुछ गुप्त ज्ञान दिया था, वो गुप्त ज्ञान 700 सालों तक कभी बाहर ही नहीं आया है, सीधे महायानियों को पता चल रहा है। ये ये कहानी चल रही है। ये बात आप लोगों को समझना होगा, यहीं से आप सारी घालमेल को पकड़ लेंगे। अच्छा, <clears throat> अब यहाँ पे सवाल खड़ा होता है कि ये गुप्त ज्ञान, संदेश या उपदेश बुद्ध के महानिर्वाण के शताब्दियों बाद कहाँ से टपक पड़ा? महायान के साथियों बताओगे कहाँ से ये टपक पड़ा था? चलिए, बुद्ध महापुरुष की यही तो महानता थी। यहाँ पे मतलब साफ-साफ ये बात आ रही है कि बुद्ध तो इतने सही व्यक्ति थे, इतने अच्छे व्यक्ति थे कि वो तो जो आम जनता थी ना उसके बीच में घुस के, उसके भीतर घुस के इतनी आसानी से बिल्कुल उनकी भाषा में अपनी बातों को समझा लेते थे। तो वो गु-, आपको लगता है कि वो कोई गुप्त ज्ञान रख के छोड़ देंगे कि 700 साल बाद कोई बंदा जो है दावा करे कि भैया वो गुप्त ज्ञान हमारे पूर्वज लेके आए हैं, जैसे दावा आजकल ये सब करते हैं कि हमारे पूर्वज जो है ना साढ़े तीन हजार साल से वेद ढो के ला रहे हैं। बस यही धूर्तों के पूर्वज जो है ना, समझिए यहीं से आ रहा था धूर्तता। वहां भी 700 साल बाद एक बंदा जो है क्लेम कर रहा है महायान शाखा में कि बुद्ध ने कुछ गुप्त ज्ञान दिया था, वो अचानक से 700 साल बाद टपक रहा है। तो ये धूर्तता है, पकड़ने की आप लोगों की जरूरत है। अच्छा Amit Kajla, Kajla thank you, thank you आपको सुपर स्टिकर के लिए। अब इसमें क्या है कि बुद्ध ने कभी भी किसी को अलग से नहीं कहा था। इवन उन्होंने जो त्रिपिटक है ना उसमें साफ-साफ कहा है, महापरिनिर्वाण सूत्र में, जहाँ पे उनका महापरिनिर्वाण हो रहा था, तो दीघ निकाय का जो है ना टू बाई थ्री और सतिपट्ठान संयुक्त निकाय, उसको आप ध्यान से देखेंगे तो वहां पे वो साफ-साफ कह रहे हैं।
कि अंदर और बाहर का भेद न करते हुए, मतलब आनंद को बता रहे हैं, मैंने धर्म का उपदेश किया है। आनंद, धर्म के संबंध में तथागत ने आचार्य मुष्टि कोई गुप्त बात छिपाई नहीं है। बुद्ध ने त्रिपिटक में ये बात कही है अपने महापरिनिर्वाण सूत्र में कि उन्होंने कोई भी चीज न छुपाई नहीं है, बल्कि जैसा है वो सारी चीज बता दी है। और ये जो है आप लोगों को क्या बताते हैं सब कि भाई साहब महायानी बता रहा है ईसा से सौ साल पहले कि नहीं उन्होंने हमें गुप्त ध्यान, गुप्त ज्ञान दिया हुआ है। तो ये यहाँ से आपको पकड़ में आ जाएगा कि नहीं ये झूठ बोल रहे हैं, इन लोगों ने झूठ बोलकर अपनी दुकान चलाई थी। अच्छा, यहाँ पे सूर्य प्रकाश सिंह जी लिख रहे हैं, science journey ji keep doing the good work, कभी आप अपने बारे में भी बताएं कि आपके ये कब समझ में आया कि हिंदू धर्म में सब गोलमाल है। Thank you Surya Prakash Singh ji, ये बात मैं बता दूंगा, आप एक बार फिर से मुझे याद दिला दीजिएगा लेक्चर इस प्रेजेंटेशन के बाद मैं फिर से इसको बता दूंगा आपको। तो यहाँ से ये चोरियां ना साफ-साफ पकड़ में आती है। अच्छा, इसके बाद से ये वही बात है कि वो तो कोई चीज़ छुपा कर रखते नहीं थे, और सीधे-सीधे जो तीसरा जो हुआ था संगीति, वो तो बुद्ध के महापरिनिर्वाण के 236 इयर्स बाद हुआ था, और उस समय महायान उसके बाद ही अस्तित्व में आया था। और ये जो नागार्जुन जो कह रहे हैं ना, ये तो ईसा के पहली और दूसरी सदी में थे, तब अचानक से ये गुह्यतम ज्ञान जो है कहाँ से आ टपका था, जो त्रिपिटक में है ही नहीं, त्रिपिटक में नहीं है, खुद ही ये लोग जनरेट कर रहे हैं। अब ये जो गुप्त ज्ञान था ना, इसी की छौंक लगा दी गई कि हाँ ना भाई जो है एक्चुअली ये साठ-गांठ हुई थी, मैं बता रहा हूँ आपको, ये साठ-गांठ थी किन की, तो जो पहलव थे, शक थे, कुषाण थे, ग्रीक थे, परथियन थे, सिथियन थे, ये सब इनके जो लोग थे ना, आके जो बुद्ध मार्ग आके पकड़ लिए थे, बुद्धिस्ट बन गए थे। डीएनए चेक कराइएगा तो विदेश का ही मिलेगा। होता है ना कि डीएनए चेक कराते हैं तो कहते हैं कि भाई विदेश के हैं, ये संस्कृत भाषा वाले सब विदेश के हैं। ये लोग संस्कृत में लिखते थे, संस्कृत में ही लिखे हैं ये लोग। पहले शंकर संस्कृत लिखते थे, धीरे धीरे विकसित हो गया तो नौवीं दसवीं सदी बाद जो है संस्कृत में लिखने लगे। तो यही लोग छोंक लगाए थे। देखिए यहाँ पे लिखा है इन्होंने, डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात ने साफ साफ लिखा है, इस गुह्यतम ज्ञान की छोंक लगाकर मूर्ति पूजा शुरू कर दी। किसने? महायानियों ने। पहलव, शक, कुषाण, ग्रीक, परथियन, सिथियन आदि जातियों के कुछ देवताओं को बोधिसत्व का रूप दे दिया गया और अनेक प्रकार के विश्वासों, अंधविश्वासों व पूजा विधानों को जिनका आदिकालीन बुद्ध धर्म में कोई संबंध नहीं था, बुद्ध धर्म में शामिल कर लिया गया। समझ में आया दोस्तों आप लोगों को? यही बात मैं आप लोगों को बार बार बताता हूँ कि आज के ये जितने ये दिखाते हैं ना त्रिशूल वाले, त्रिशूल लेके खड़ा है तो बैल के पीछे खड़ा है और दिखाते हैं कि इसमें कार्तिकेय लिखा हुआ है तो ये लक्ष्मी का सिक्का मिल गया है, तो इसमें हमारे देवी देवता के सिक्का मिल गए हैं। ये सब के सब जो हैं ये शक, पहलव, कुषाण, ग्रीक, परथियन, सिथियन, इन सब के देवी देवता थे। ये जब लेकर आए ना वहां से, तो ये महायान वाले जो हैं इनसे महायानी बन गए। पहले तो ये बुद्धिस्ट बने, बने तो ये साठ गांठ हुई। उनकी जो मूर्तियां थी, देवी देवता थे, उनको बोधिसत्व बना दिया गया। बोधिसत्व का मतलब कि तुम्हारे भगवान तो हैं तो चलो ठीक है, लेकिन है हमारे बुद्ध से नीचे, ज्ञान में हमारे बुद्ध से नीचे। वो मान भी गए, समझौता उनको बड़ा सही लगा कि हाँ ठीक है ठीक है, दोनों चीज हो रहा है, हमारे गॉड भी बोधिसत्व के रूप में हो गए, अब बुद्ध तो सबसे बड़े हैं ही हैं। इसीलिए मैं कहता हूं कि आज के जितने भी ये तैंतीस करोड़ देवी देवता घूम रहे हैं ना, ये सब के सब ग्रीक गॉड्स हैं, सारे विदेशी गॉड हैं, और ये सब के सब जो हैं बुद्ध के चेला बने थे उस समय। देखिए यहाँ पे साफ साफ ये चीज आ भी रही है। ये मेरा, ये मैंने बहुत पहले ये समझ लिया था, डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात भी यहाँ साफ साफ लिख दिए हैं। इस सारी विदेश में जो research हुई है उन लोगों ने भी ये चीजें फाइंड आउट कर दी है। और आज के जो गोबर गणेश लोग जो हैं, जो बैठ के आपको तरह तरह के चैनल पे दिखाते रहेंगे, ये देखो जी सिक्का ईसा से सौ साल पहले इस पे कृष्ण लिखा हुआ है, बलराम लिखा हुआ है, तो इसमें शिव का लिखा हुआ है, बताओ हमारा हिंदू धर्म नहीं था। ये यही है, यही है, ये शक, कुषाण और ग्रीक और परथियन, सीथियन, इन्हीं के ये देवी देवता थे जो बोधिसत्व बनाए गए। ये देवी देवता इनके आज के नहीं थे, ये तो अपने देवी देवता ये शंकर शंकराचार्य के नौवीं दसवीं सदी और ग्यारहवीं बारहवीं सदी में जब वैष्णव आया तब बनाए हैं। जैसे बुद्ध को बनाए वैसे इनको भी अपना देवी देवता बना लिए, बोधिसत्वों को भी। ये सच्चाई है, इस सच्चाई को सबको समझना होगा गहराई से, पूरा काला चिट्ठा खुल जाएगा इनका। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो है यहाँ पे जो विनय पिटक है इसमें इसका इस्तेमाल किया। अब एक बात थी ना कि भाई जब बुद्ध को ये भी मानते थे महायानी, बुद्ध ऐसा नहीं है कि बुद्ध की अवहेलना कर रहे थे, मान बुद्ध को ही रहे थे, दूसरे देवी देवताओं को इनका चेला बना लिए जो ग्रीक वाले, ग्रीक के जो आए थे। अब इसके लिए इन्होंने ना जो बुद्ध का एक वचन था जो विनय पिटक का चुलवग में लिखा है, उसको आधार बनाकर ये काम किए हैं। जैसे आपने देखा होगा कि आज भी सरकार को कोई बड़ा अटपटा सा नियम बनाना होता है, कुछ ऐसा चीज, तो वो संविधान के किसी ऐसे चीज, किसी ऐसे धारा, किसी ऐसी चीज को उठाती है और उसकी हेल्प की मदद से अपनी नई चीज को वो क्रिएट कर लेती है। कहती है कि हाँ संविधान में वहां पे ये चीज है, उसको फ्लेक्सिबल बना के उस चीज को कर लेती है। बस यही चीज यहाँ पे इन लोगों ने भी किया, महायानियों ने। इन्होंने विनय पिटक के चुलवग में बुद्ध ने कहा था अनुमति देता हूं भिक्षुओं बुद्ध वचन को अपनी भाषा में सीखने की, समझे? क्योंकि भारत बहुत बड़ा देश था। अब बुद्ध जो हैं वो बहुत बड़े ज्ञानी व्यक्ति थे, उनको पता था कि जो मैंने सत्य खोजा है वो सत्य सिर्फ भारत के लिए या छोटे-मोटे जगहों के लिए नहीं है, पूरे विश्व के लिए है। तो उन्होंने बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी से ये बात भी कह दी थी कि जिसको जिस भाषा में मेरी बात सीखनी हो ना उसमें सीख जाना। आप देखिए, आप पता लगाएंगे ना कि कुरान का कितने भाषाओं में अनुवाद हुआ तो आपको पता चलेगा कि 17वीं 18वीं सदी तक तो कुरान का अनुवाद भी नहीं हो रहा था कहीं पे। आज भी नमाज पढ़ने जाते हैं सब तो हिंदी में नमाज नहीं पढ़ते, इंग्लिश में नमाज नहीं पढ़ते, अरबी में ही लोग पढ़ते हैं। आज भी जो वेद मंत्र वाला वेद पढ़ता है ना तो कौन सी भाषा में पढ़ता है? संस्कृत में ही पढ़ता है। तो ये आपको ध्यान देना होगा कि आप यहाँ पे बुद्ध जो है, इसीलिए कहा जाता है कि बुद्ध जो है नास्तिक थे, तर्कशील थे और दुनिया के पहले जो है एक स्वतंत्रिक सोच वाले व्यक्ति, रेशनल व्यक्ति थे। उसी समय ये बात कहा गया है कि जिस भाषा में तुमको सीखना है सीखो, भाषा से हमको मतलब ही नहीं है, भाषा तो मनुष्य की देन है, तुम्हें ज्ञान से मतलब होना चाहिए। लेकिन जो धर्म मजहब रिलीजन कट्टरपंथी होते हैं ना, वो इतने लकीर के फकीर होते हैं, इतने चिढ़े हुए बुझे हुए होते हैं बेचारे कि वो जिस भाषा में कहा गया है उसी भाषा को भी समझ लेते हैं कि भाषा भी मत बदलो, उसी में रट रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा फिर रट रहे हैं, रट रहे हैं उसी भाषा में। तो यहाँ पे इसका इन लोगों ने आधार बना लिया महायानियों ने कि अच्छा बुद्ध ने कहा है कि जिसको जिस भाषा में सीखनी है उस भाषा में। तो इन्होंने एक नई भाषा तो अपनी बना ही ली, शंकर संस्कृत, और शंकर संस्कृत से ही फिर संस्कृत भाषा भी डेवलप हुई। और तभी ये सब बुद्ध चरितम, सौंदर्य दर्शन और जितनी ललित विस्तर ये जो किताबें लिखी गई हैं बुद्ध मार्ग की, ये सब इसी आधार पर एक नई भाषा संस्कृत बनी थी तब आई है। और ये भी तब बनी जब शक हूण कुषाण पहलव आए थे ना, उनकी भाषा और यहाँ की भाषा जब मिली जुली तब जाके ये शंकर संस्कृत उत्पन्न हुई थी और फिर जाके संस्कृत उत्पन्न हुई। तो इसलिए हुआ था। अब एक पॉइंट ध्यान दीजिएगा, आपने सुना होगा कि आजकल ये कहते हैं कि रामायण जो है ना वो बड़ा मिलावट हुआ है। रामायण जो था ना उसको कात्यायनी पुत्र ने लिखा था। ये इस तरह से दिखाते हैं कात्यायनी पुत्र को, कात्यायनी पुत्र को, कि जैसे ये ब्राह्मण हो। ये ब्राह्मण नहीं था, ये बुद्धिस्ट था। आपने वीडियो sciencejourney पे 177 जाकर देखिएगा, मैं दिखाया हूं उसमें कि 12,000 श्लोक का एक किताब है जिसको कहा जाता है कि कात्यायनी पुत्र ने लिखा है, उसी को ओरिजिनल रामायण माना जाता है। और आज का जो रामायण है उसमें 24,000 श्लोक है, कहते हैं कि सब डबल करके मिलावट कर दिए हैं, 12,000 श्लोक थे। वो भी किताब इसी कात्यायनी पुत्र का बताया जाता है। अभी देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, आर्य कात्यायनी पुत्र, यहाँ आर्य लिख रहा है ना, आर्य होगा, हिंदी में आर्य लिख देते हैं। पुत्र ने ज्ञान प्रस्थान शास्त्र नामक ग्रंथ लिखा जो किसी बौद्ध का संस्कृत में लिखा प्रथम ग्रंथ है। समझे आप क्या कह रहा है? किसी बौद्ध का संस्कृत में लिखा प्रथम ग्रंथ है। कौन है ये? कात्यायनी पुत्र।
इसी कात्यायनी पुत्र का कहा जाता है। जातक कथा को एक्सटेंड किया था, उस कथा को एक्सटेंड करके इन लोगों ने वाल्मीकि के नाम पर डबल कर लिया, बारह हजार से चौदह हजार श्लोक करके आज का रामायण की बुनियाद रखा है इन लोगों ने। तो ये चीजें जो है ना आपको कहीं नहीं बताई जाएगी, तभी तो इतिहास से गायब किया गया है। इतिहास से ये सारी चीजों को इसीलिए गायब किया गया है ताकि आप लोग जो है ना सच्चाई न समझ पाए कि आपको एक लैंग्वेज कौन खोजा, किस लैंग्वेज में पहली किताबें कौन आई, कहाँ से किस चीज का अस्तित्व आ रहा है, ये सारी चीजें इसी इस तरह से गायब की गई हैं। चलिए अच्छा, यहाँ पे सैन को जो है सुपर स्टिकर कर रहे हैं, thank you, thank you सैन को। तो इसके बाद से अब मैं आप लोगों को कुछ और पॉइंट दिखा देता हूँ। हाँ, ये सबसे लास्ट वाला पॉइंट देखिएगा। यही नहीं, इन्होंने मतलब जो महायानी जो हैं या ये सर्वस्तिवादी जो हैं, तीस, तीसरा पिटक जो अभिधम्म पिटक था अपना ही गढ़ लिया, अपना ही एक अभिधम्म पिटक बना लिए। ध्यान दीजिएगा, मैं कहता हूं ना कि इन लोगों ने घालमेल करके अपनी अपनी चीजें बांट ली थी, तुम इस तरह से करो हम अपनी इस तरह से करेंगे। तो ये देखिए, तीसरा जो पिटक है अभिधम्म पिटक, इन्होंने अपना ही अलग गढ़ लिया। नीचे पाली त्रिपिटक में आए अभिधम्म पिटक और सर्वस्तिवादी अभिधम्म के ग्रंथों की सूची दी जाती है, मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये सर्वस्तिवादी अभिधम्म पिटक है, ये अस्थिरवादी पाली अभिधम्म पिटक है, ये ओरिजिनल है, ये जो है ओरिजिनल है, अस्थिरवादी पाली में है ये। तो देखिए यहाँ क्या क्या लिखा हुआ है, पत्थान, धम्म संगड़ी, विभंग, पुग्गल पचती, धातु कथा, कथा वत्थुपकरण, यमक, इसमें कथा शब्द आ रहा है। और यही चीज जब सर्वास्तिवादी जब शंकर संस्कृत शुरू किए ना, तो यही चीज को ये लोग संस्कृत में लिख रहे थे। कंप्लीट संस्कृत नहीं था, शंकर संस्कृत था, मतलब मिक्सअप था पाली प्राकृत और इसका ये संस्कृत का। तो शुरुआत हो रही थी। तो पठान ये क्या लिख रहे हैं, ज्ञान प्रस्थान शास्त्र, धर्मस्कंध पाद, विज्ञान काय पाद, प्रगति पाद, धातु काय पाद, प्रकरण पाद, संगति पर्याय पाद। देखा आपने, अपना अलग लिख रहे हैं ये लोग। तो यहाँ से चेंजेज आया है। आप जो सोचते हो ना कि पाली में कुछ और मतलब है, संस्कृत में कुछ और मतलब है, सब यही शुरू हो गया था। बुद्ध मार्गी ही ये काम कर रहे थे, तब जाके इन्हीं से ये संस्कृत भी आज के जो ब्राह्मण है ना, इन्हीं लोगों से सीखे हैं। ये बौद्धों से, जो बौद्धों के जो ब्रांच है जो विकृत होते जा रही है, इनसे ये चीजें आई हैं। आगे देखिए, इसमें लिखा है कि महायान के ग्रंथ भी संकर संस्कृत और संस्कृत में है। इसके दो संप्रदाय हैं, विज्ञानवाद यानी योगाचार और शून्यवाद। ध्यान से समझिएगा इस बात को। अब मैं कहता हूं ना कि आज का जो विज्ञान है, जो आज का जो विज्ञान शब्द इस्तेमाल किया जाता है, जो science के इक्विवेलेंट, वो शब्द भी बौद्धों का था।
वो अलग बात है कि उस समय विज्ञान का मतलब science नहीं था, विज्ञान का मतलब चित्त था, जिसको आज लोग ये कॉन्शियसनेस कहते हैं। माइंड माइंड या चित्त शब्द था उस समय प्रयोग किया जाता था। और ये आज जो आप लोगों को कॉन्शियसनेस कॉन्शियसनेस सिखाते हैं ना, ये भी बुद्ध मार्गियों की देन है। महायान की शाखा थी ये विज्ञानवाद, जिसको योगाचार कहा जाता है। ये जो योग योग शब्द इस्तेमाल करते हैं ना, ये भी चोरी का माल है, इसी को योग योगाचार कहा जाता है। ये भी बुद्धिस्टों का शब्द है। शून्यवाद दूसरी सदी में आया था, पहली पहली और दूसरी सदी में नागार्जुन का शून्यवाद महायानियों की शाखा थी। ये आपको क्या बताएंगे, पांचवी सदी में आर्यभट्ट ने शून्य की खोज कर दी। अब बताइए कितनी धूर्तता है। अरे तुम्हारा जो शब्द है शून्य, उसकी खोज कर रहा है, उसकी पूरी एक ब्रांच है बौद्धों की है। नागार्जुन जो था महायानी बुद्धिस्ट था, बुद्ध की जो चार ब्रांचेज हैं उसमें शून्य शून्यवाद पूरा एक ब्रांच है, पहली दूसरी सदी में अस्तित्व में था। ये बता रहे हैं नहीं जी, उसके 400-500 साल बाद शून्य की खोज की आर्यभट्ट ने। अब आर्यभट्ट ब्राह्मण था। अरे धूर्तो, थोड़ा ठीक से पढ़ाई लिखाई करो, थोड़ा सा इतिहास इसीलिए जानना जरूरी है दोस्तों। आप नहीं जानते हैं, इसका फायदा उठाकर ये आपको गलत चीजें सोशल मीडिया में पढ़ाता है, किताबों तक में गलत पढ़ाया जाता है। किसी किताब में आपको पढ़ाया गया होगा कि आर्यभट्ट ने शून्य की खोज की, कभी आपको पढ़ाया गया है कि शून्यवाद ने बुद्ध मार्ग की शाखा है और उनसे भी 300-400 साल पहले आ गई थी? नहीं पढ़ाया गया, कभी नहीं पढ़ाया जाएगा। चलिए, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अब थोड़ा सा ये समझ लीजिए कि विज्ञानवादी है क्या। विज्ञानवादी कहते हैं कोई भी भौतिक पदार्थ वास्तव में नहीं है। जो योगाचार है, जो महायान की जो शाखा है, वो ये कह रहे हैं कि कोई भी जो भौतिक पदार्थ है वो वास्तव में नहीं है, जो कुछ है विज्ञान अर्थात चित्त है। मतलब कॉन्शियसनेस की बात कर रहे हैं, वो चेतना की बात कर रहे हैं, मन की बात कर रहे हैं। जो भी आप चीज सोचते हो ना, वो कॉन्शियसनेस। आजकल आपने सुना होगा आके सब बताते हैं कि भाई कॉन्शियसनेस है, कॉन्शियसनेस है, बन के आएंगे क्या ब्राह्मणवादी, धार्मिक बन के आएंगे और नास्तिकों से डिबेट करने पहुंचेंगे कॉन्शियसनेस के नाम पे, और ऐसा शो करेंगे जैसे ब्राह्मण धर्म में कॉन्शियसनेस दिया हुआ है। अरे वो भी चोरी करके लाए हैं ये लोग, वो भी ये विज्ञानवादी ब्राह्मण ये बौद्धों की देन है, यहाँ से चोरी करके लेके गए हैं सब। तो ये चीज है। इसके अनुसार प्रत्यक्ष केवल हमारे अंदर स्थित विज्ञानों, मन, चेतना का ही होता है, बाहर कोई पदार्थ नहीं है। बाहर स्थित पदार्थ विज्ञानों को उत्पन्न नहीं करते, बल्कि विज्ञानों के कारण स्वयं विज्ञान उठ खड़े होते हैं। एक क्षणिक विज्ञान चेतना दूसरे क्षणिक विज्ञान को उत्पन्न करके स्वयं नष्ट हो जाता है। इस प्रकार विज्ञानों की यह उत्पत्ति और निरोध का क्रम चलता रहता है। इस प्रकार संतान के सिवा कोई अन्य तत्व नहीं है। हमारे चित्त माइंड के बाहर किसी भी वस्तु की सत्ता नहीं है। ये पॉइंट है, समझ जाइए।
ये कह रहा है कॉन्शियसनेस का जो कंसेप्ट है उसमें ये कह रहा है कि हमारा जो मन सोचता है ना, जो माइंड जो सोचता है, जो चेतना सोचता है, वही है। इसके अलावा बाहर कोई भी ईश्वर उश्वर नहीं है, कोई ऐसी चीजें नहीं है जो कुछ चला रही है। ये हमारा मन है जो सोचता है, जो भ्रम पालता है या जो भी कुछ करता है वो मन ही है। ये साफ-साफ यहाँ पे इंडिकेट कर रहे हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि अब कॉन्शियसनेस मान लिए तो गॉड को मान रहे हैं, ईश्वर को मान रहे हैं, नहीं जी। बुद्ध मार्ग की शाखा थी, विचार अलग-अलग थे, थियरी भी अलग-अलग आ रही थी, सिद्धांत अलग-अलग हो रहे थे, लेकिन जो ईश्वर और आत्मा को ये नहीं मानते थे सब। देखिए क्या कह रहा है कि मन जो चित्त है ना, जो सोच रहा है, जो विचार कर रहा है, इसके अलावा कोई और सत्ता नहीं है बाहर। अभी भी ये वही कह रहा है, कोई आत्मा नहीं होती है, कोई परमात्मा नहीं होता है। जो भी बात कह रहा हो, लेकिन ये कॉमन थी इन लोगों में। ये बात आप लोगों को समझनी जरूरी है। अच्छा, इसके बाद से <clears throat> अब यहाँ पे सवाल खड़ा होता है, जो विज्ञानवादी हैं, जो इन लोगों ने कॉन्शियसनेस की बात की है, तो इसको बुद्ध मार्ग के ही जो अन्य ब्रांचेज थी ना, उन लोगों ने खटिया खड़ी कर दी थी। लोग खूब शास्त्रार्थ करते थे, बैठ जाते थे, शास्त्रार्थ होते थे। अच्छा आपकी ये थियोरी है, ये philosophy है, चलिए जी बैठ लेते हैं, विचार कर लेते हैं कितनी सही है। तो इन लोगों ने ना खूब एक दूसरे की खाल भी खींची है। ये शास्त्रार्थ करने की, डिबेट करने की परंपरा ना सम्यक कल्चर का हिस्सा रहा है। अब ये इसमें जो है बुद्ध जो है एक बात कहे हैं, बोधिचार्य व तार में लिखा है, जिस रात्रि में तथागत अभी संबुद्ध हुए हैं और जिस रात्रि में उन्होंने परिनिर्वाण प्राप्त किया, दोनों के बीच के समय में उन्होंने एक भी अक्षर नहीं कहा। ये पॉइंट आप थोड़ा सा समझिएगा, ये क्या चल रहा है। जो विज्ञानवादी थे, जो महायानियों की शाखा थी, इन लोगों ने क्या किया, अपनी थियरी को थोपने के लिए पहले तो जो शक और कुषाण पहले उन लोगों के बोधि बना लिया देवताओं को बोधिसत्व। इसके बाद से अब ये क्या करते थे ना, अपनी बातों को थोपने के लिए बुद्ध को एज ए गॉड की तरह रिप्रेजेंट करना चाहते थे। ये चाहते थे कि बुद्ध को इस तरह से रिप्रेजेंट कर दिया जाए कि उन्होंने कुछ भी नहीं कहा है, जो कहा है हम बोधिसत्वों ने कहा है। तो ये बात इन्होंने बोधिचार्यावतार में लिखा है। और एक बात और आपने सुना होगा, महायान के लंकावतार सूत्र की खूब ये लोग बात करते होंगे, वो भी महायान की किताब है, संस्कृत में लिखी हुई है, उसमें भी यही बात आती है। ये लोग कुल मिला के ये कहना चाह रहे थे कि अगर बुद्ध की बात मानी जाएगी ना, तो जो पहले की ब्रांचेज है अस्थिरवादी वाले, वो सही हो जाएंगे। अगर हम हम तो नए हैं, हमको अपनी बात समझानी है, तो बुद्ध को कह दो कि बुद्ध कुछ नहीं बोल रहे हैं, सब बोधिसत्वों ने बोला है, इसीलिए हम लोगों की बात आ जाएगी यहाँ पे। तो ये चीज यहाँ पे चल रही थी। ये लोग बुद्ध को साइलेंट करके अपनी चीज थोप रहे थे, ये बात समझना होगा।
तो यहाँ पे लिखा है कि भावार्थ यह है कि विज्ञानवाद के अनुसार त्रिपिटक इसमें अंकित सारे बुद्ध वचन सब कुछ धोखा है। देखिए धूर्तता देखिए, इन लोगों ने अपनी दुकान चलाने के लिए, कंपटीशन देने के लिए साफ-साफ ये तक कह दिया कि जितने भी त्रिपिटक की जो भी बातें हैं ना, वो सब चीज धोखा है, क्योंकि बुद्ध ने 45 वर्षों के दौरान कभी एक शब्द तो क्या एक अक्षर तक नहीं बोला था, किसी को कोई उपदेश कभी दिया ही नहीं। यह है विज्ञानवाद, जिसे कभी-कभी अज्ञानी लोग science तक समझ बैठते हैं विज्ञान शब्द के साम्य के कारण। तो ये जो है ना, ये थोड़ा सा समझने की आप लोगों को जरूरत है कि किस तरह से जो बुद्ध मार्ग की जो ब्रांचेज होती थी, कैसे कैसे अपनी थियरी को आगे बढ़ाने के लिए किस किस तरह से डिवीजन क्रिएट कर रही थी। इस पर इनकी खबर ली गई है, कोई भी खबर ले सकता है। आप भी पूछ सकते हैं कि भाई तुमको भूख लगती है, शांति के लिए उठकर गली गली भिक्षाटन करो, दूसरों का मांग के पदार्थ को निगल लो और फिर कहो क्या कि जब वास्तव में शरीर है और भूख जो है वो भी लगती है, तो फिर आप जो है भूख शांत करने के लिए गली में भीख मांगने क्यों जाते हो? अरे भाई, जब बुद्ध ने कोई उपदेश ही नहीं दिया, बिल्कुल साइलेंट थे, तो आपको भी उसी तरह साइलेंट रहना है क्या? भूखों के चक्कर में पड़े हुए हो आप भी कुछ मत करो, जन्म लिए हो उसी तरह से मर जाओगे, शांति से बैठे रहो, सब चीज खत्म हो जाएगा। अब यहाँ पे जो है इसमें और भी कई सारी बातें हैं कि जैसे बुद्ध तो हमेशा बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की बातें करते थे, तो ऑफ कोर्स जो विज्ञानवाद के जो थियरी थी, ये जो ब्रांच थी वो पूरी तरह से सूटेबल नहीं बैठती थी। इन्होंने ब्रांच अपनी बना ली थी लेकिन सूटेबल नहीं बैठती थी, इनकी महायानियों की शाखा थी ये। तो जो वैभाषिक बौद्ध थे ना, शुभगुप्त, सेवेंथ एट्थ सेंचुरी के, इन्होंने किताब लिखी ब्रह्मार्थ सिद्धि, और उसमें ना धर के इनको बखिया उधेड़ दी विज्ञानवाद की कि भैया ये तुम लोग कौन सी नई थियरी लेकर आए हो, इसमें कौन सी इसमें थियरी है, philosophy है कि बुद्ध बुद्ध ने कोई वचन ही नहीं दिया। तो वो पूरी खाल इन्होंने खींच दी थी बौद्ध मार्ग की ही वैभाषिक शाखा ने इनकी। अच्छा, यहाँ पे एक चीज और ध्यान दीजिएगा कि शुभगुप्त नाम लिखा हुआ है सेवेंथ और एट्थ सेंचुरी में। ये लोग आपको इतिहास पढ़ाएंगे ना तो क्या कहेंगे, जहां जहां गुप्त लगा होगा उसको बोलेंगे ये ना हिंदू लोग थे, ये ना हिंदुओं के राजा थे, गुप्त वंश जो है इसका राजा था, उसका राजा था। सच्चाई ये है कि गुप्त सेवेंथ और एट्थ सेंचुरी जो दिखाया जा रहा है ये भी बौद्ध ही थे। अच्छा, यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं अजय कुमार रवि, सर वज्रयान कब अस्तित्व में आया? देखिए अजय कुमार रवि, अ, मैं आपको बता दूं कि वज्रयान अचानक से नहीं अस्तित्व में आया था। महायान की जो शाखाएं थी ना, उनमें कुछ ऐसी चीजें ही मौजूद थी कि जो आगे चलकर विखंडित होनी ही थी। धीरे धीरे मतलब कुछ अंश आपको चौथी पांचवी सदी में मिलने शुरू होंगे, सातवीं आठवीं सदी में तो प्रॉपर आ गया था, ठीक है ना, उस समय प्रॉपर आ गया था ये, लेकिन कोई भी चीज अचानक से नहीं आती है। अच्छा, इसके बाद से पवन कुमार जी सुपर स्टिकर के लिए धन्यवाद आपको।
तो <clears throat> ये तो था आपका व्यवहार, ये विज्ञानवाद का। अब विज्ञानवाद के बाद से महायान की जो दूसरी शाखा थी ना, ये थी शून्यवाद। चलिए इसको भी हम लोग देख लेते हैं। अब इनका क्या कंसेप्ट था कि सर्वस्तिवाद जो थे ना, इन्होंने बाह्य पदार्थों को प्रत्यक्ष अनुभव से ज्ञेय न मानते हुए उनका हम अनुमान लगाते हैं। मतलब जो सर्वस्तिवादी जो थे ना, सौतांत्रिक जो लोग थे, उनका ये कहना था कि बाहर की चीज जैसे हवा है, अब उसको हम देख तो सकते नहीं हैं, तो उसको हम लोग ना अनुमान लगाते हैं, महसूस करते हैं, फील करते हैं, अनुमान लगाते हैं। उसी तरह से कोई आकाश में चीज हमें नहीं दिख रही है और कोई कह रहा है कि ऐसी चीज है, तो हम उसका अनुमान लगाएंगे कि वो चीज अस्तित्व में है कि नहीं है। अच्छा, विज्ञानवादी थे, इनका क्या कहना था कि जो कॉन्शियसनेस है, जो मन में हम सोचते हैं, जो हमारा माइंड जो सोचता है वही है, इसके अलावा बाहर कोई भी देवी देवता नहीं है। अच्छा, विज्ञानवादी का ये हो गया। शून्यवादी जो थे, इनका तो कहना ही क्या था जी, ये क्या कहते थे कि न बाह्य पदार्थ अर्थात संसार के सारे पदार्थ हैं और न ही आंतरिक कोई सत्ता चित्त है। ये कह रहे हैं न तो बाहर ही कुछ है न अंदर ही कुछ है, मतलब कॉन्शियसनेस भी कुछ नहीं होता है और न ही बाहर कोई ईश्वर गॉड भी कुछ नहीं होता है। इन्होंने दोनों की खींच दी कायदे से। संसारिक और मानसिक सब चीजें एकदम कल्पना है। इसी से चोरी करके ही शंकराचार्य बनाया था अपना कि न आत्मा और परमात्मा मैं ही हूँ। जो कंसेप्ट है ना उसका, जगत मिथ्या ब्रह्म सत्यम, यहीं से चोरी कर चोरी मार लिया था उसने, तभी उसको प्रच्छन्न बौद्ध कहा गया। तो यहाँ पे ये कहना है। अब जो अब इनकी जो थी ना शून्यवाद की, इसको भी जो सेवेंथ सेंचुरी में थे शिक्षा समुच्चय में शांतिदेव, इन्होंने इसकी भी कायदे से खाल खींच ली है। वो कहते हैं कि शून्यवाद का उपदेश करने से मनुष्य डर जाएंगे क्योंकि उन्हें सत्ता संबंधी ठीक ज्ञान नहीं। अतः कारुणिक शास्ता ने, मतलब बुद्ध ने, अपेक्षाकृत मंत मतियों को मतियों को और सौतांत्रिक और विज्ञानवाद के सिद्धांत सिखाएं, परंतु वास्तविक मंतव्य तो उनका शून्यवाद ही था जो उच्च अधिकारियों के लिए था। मतलब ये बोल रहे हैं कि शून्यवाद का जो कंसेप्ट है ना, सिर्फ उच्च अधिकारियों के लिए है, आम पब्लिक के लिए नहीं है, ये जो नई थियरी लेकर आए हैं। अच्छा, इस प्रकार शून्यवादी आचार्य बुद्ध परिनिर्वाण के शताब्दियों बाद यह घोषणा करते हैं कि यह भी बुद्ध का ही दिया हुआ ज्ञान है। ये भी ध्यान देना योग्य है कि शून्यवादी भी दूसरी तीसरी सदी में आया था, पहली दूसरी तीसरी सदी में। उस समय ये लोग भी घोषणा कर रहे हैं कि ये भी बुद्ध का ही ज्ञान है। अरे भाई साहब, बुद्ध का ज्ञान रहता तो ये उसी समय पहली ही संगीति में आ गया रहता, त्रिपिटक में आ गया रहता, त्रिपिटक में सबकी चर्चा ही नहीं है। तो ये अपनी नई नई थियरी गढ़ के अब बुद्ध के नाम पर दुकान चल रही थी। जो शून्यवादी हैं वे स्वयं पार्टी पक्ष हैं, उनका कहना बयान मात्र है। देखिए यहाँ साफ लिखा हुआ है कि ये तो खुद से क्लेम कर रहे हैं ना। अब कोई बंदा खुद से ही क्लेम कर दे, हम कैसे सही मान ले? मान लीजिए कि मुहम्मद ही हैं, खुद से क्लेम कर दिए कि हम भैया पैगंबर हैं, खुद ही बता रहे हैं कि हम चले गए थे वहाँ पे चले गए थे, आसमान में चले गए थे, सातवें आसमान चले गए थे, कोई कहता है बुराक पर चले गए थे। अब बैठ के अनुयायी दिन रात डिफेंड कर रहे हैं उनको, गए थे कि नहीं गए थे, कैसे गए थे, क्या था वो था, देखा तो किसी ने है नहीं। मोहम्मद ने क्लेम है, सिर्फ सेल्फ क्लेम है, और सेल्फ क्लेम तो माना ही नहीं जाता है। कोर्ट में जाइएगा आप, सेल्फ क्लेम कर दीजिएगा कि हमको भूत आया था, सपने में हमको जो है भगवान मिल गए थे। तुलसीदास कहता है कि हमको सपना में सोए हुए रहते थे तो आके राम जो है तिलक लगा जाते थे, पैर वैर पे चंदन घिस जाते थे, क्या करते थे। सब सेल्फ क्लेम है ना, इसकी पुष्टि थोड़े होती है, इसको सच थोड़े माना जाता है, क्लेम है। आप भी बैठे रहिए, सस्ता माल फूंक लीजिए, नया नया फेंकू की तरफ फेंक दीजिए, ये है वो है, अब सामने वाला थोड़े मान लेगा। बस ये फेंकम फेंकाई चल रहा था, सबने फेंका है, ये भी फेंक रहे हैं कि बुद्ध जो है दूसरी तीसरी सदी में इनको बता गए थे, त्रिपिटक में लिखा ही नहीं हुआ है, इन लोगों को बता रहे हैं। चलिए जी, तो त्रिपिटक में बुद्ध के जो भी उपदेश संग्रहित है उनमें इस तरह का किसी भी भिक्षु ने उपदेश नहीं दिया गया है, को उपदेश नहीं दिया गया है। सिर्फ यह शून्यतावाद कब व कौन किसके कानों में फूंका गया। तो दोस्तों एक बात आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जितनी बातें मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, ये बहुत अच्छी तरह से समझनी है कि सब लोगों पे अप्लाई होता है। जो लोग भी सेल्फ क्लेम किए हैं ना सब पे, ये मत सोचिए कि ये केवल इन पे शून्यवाद पे, जितने लोग सेल्फ क्लेम किए हैं जिसका कोई पुख्ता सबूत नहीं है, सब पे लागू होता है। किसको बता के कौन चला गया, आप सबूत दिखाइए, नहीं दिखाएंगे तो सेल्फ क्लेम है, हम कैसे मान लें। तो कोई भी रैशनल व्यक्ति को ये बात ध्यान में रखनी चाहिए। चलिए इसके बाद से जो है हम्म, आगे ये लिखा है विज्ञानवादी और शून्यवादी। एक और तो ये कहते नहीं अघाते कि बुद्ध ने अधिकारी भेद से भिन्न भिन्न लोगों को भिन्न भिन्न उपदेश दिए, परंतु दूसरी ओर यह भी रटे जा रहे हैं कि बुद्ध ने कभी किसी को उपदेश ही नहीं दिया। तो बहुत अच्छा पॉइंट है ये, महायान की ही तो थी ना ये दोनों ब्रांचेज जो कह रही थी कि बुद्ध ने कुछ नहीं कहा और ये अपनी कहानी इसमें जोड़ रहे थे बोधिसत्व बन बन के। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नागार्जुन ने क्या कहा था थोड़ा सा समझ लीजिए। नागार्जुन जो है ना <clears throat> अपने चतुअश्व में लिखते हैं, हे विभो, हे बुद्ध, आपने कभी किसी को एक अक्षर बोलकर भी उपदेश नहीं दिया। बता ही चुका हूं कि शून्यवादी और विज्ञानवादी जो महायान की शाखाएं थी घोषणा कर रही थी, बुद्ध को साइलेंट करके अपनी नई थ्योरी परोस रही थी, उसके लिए जरूरी था ये सब बोलना। नागार्जुन भी बोल रहे हैं। अच्छा, माध्यमिक वृत्ति में क्या लिखा हुआ है कि बुद्ध ने कहीं किसी को किसी धर्म का उपदेश नहीं दिया। देखिए जी, नई नई थियरी गढ़ी जा रही है दूसरी तीसरी सदी में। बुद्ध कहते हैं कि वह धम्मा संखारा, धम्म पद के जो 20 अध्याय 20 है उसका फिफ्थ जो सूत्र है उसमें कह रहे हैं, अर्थात सब संस्कार व्यय धर्मा अर्थात नष्ट हो जाने वाले हैं। यह शून्यतावाद के उलट बात है। समझ रहे हैं, ठीक इसके उलट बात है। वो बोल रहे हैं कि सब संस्कार व्यवधर्मा अर्थात नष्ट हो जाने वाले हैं। संस्कार मतलब आप समझते हैं ना, संस्कार का मतलब होता है जो अविद्या, मतलब आप अज्ञानी हैं, उसके कारण जो आप गलत सलत कार्य करने लगते हैं, जो गलत कर्म आ जाते हैं, उसको संस्कार कहते हैं। आज वाला संस्कार मत समझिएगा, ये पिछले इसके फर्स्ट पार्ट में मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी।
ऐसे में शून्यवाद उनका उपदेश कैसे हो सकता है? फिर उनका ऐसे, ऐसा उपदेश किसी को दिया मिलता भी नहीं। जो विज्ञानवादी और शून्यतावादी कहते हैं कि किन्हीं उच्च स्तरीय व्यक्तियों को यह उपदेश दिया गया था, वही वह भी कहते हैं उन्होंने कभी किसी को कोई उपदेश दिया ही नहीं। यह प्रमत्त प्रलाप नहीं है तो और क्या है। तो देखिए ये होता है आदर्श चीज है, जो गलत है ना उसको गलत कहने की हमें आदत डालनी होगी। हमें उन सच्चाइयों को खोजना होगा कि कहाँ से हमारे लोग जो हैं बिखरे हैं, कैसे एक कोई सत्य बात होती है, एक झंडे के बैनर के नीचे आते हैं, साल दो साल बीतता नहीं है, पचास पार्टियां बना लेते हैं, बिखर जाते हैं। जो मूल चीजें होती हैं वो प्रोपोगेट होने के बजाय अपनी अपनी स्वार्थ पूर्ति के लिए अलग-अलग ब्रांच बना के, अलग-अलग चीजें बना के अप, अपने स्वार्थ की पूर्ति करने लगते हैं। सब पे अप्लाई होता है, ध्यान से समझिएगा इन बातों को। अच्छा, अमित तिवारी जी कुछ लिख रहे हैं यहाँ पे, जय भीम सर, सभी दोस्तों को प्यार भरा जय भीम, वीडियो लाइक और शेयर कीजिए दोस्तों। जी जी, बहुत बहुत धन-, धन्यवाद अमित जी। अच्छा, इसके बाद से <clears throat> क्षणिकवाद। क्षणिकवाद में क्या था कि कोई भी चीज, इनका ये कहना था ना कि नियत नहीं रहता है जी, कोई भी चीज जो है नियत नहीं रहता है, क्षणिक है। अब बुद्ध तो निब्बान की बात करके गए थे, अब अगर ये निब्बान भी क्षणिक नहीं है, अगर निब्बान मतलब कि क्षणिक है, तब तो गड़बड़ हो जाएगा, कोई भी व्यक्ति निब्बान की प्राप्ति करेगा, अब फिर अचानक से ही वो तृष्णा उसमें आ जाएगी, फिर अचानक से उसमें जो है लोभ मोह क्रोध आ जाएगा, काम वासना आ जाएगी, तो ये तो थियरी गलत होती है। तो क्षणिकवाद भी जो है ना बहुत कोई अच्छा एक प्रॉपर संदेश नहीं दे पाया, इसमें भी जो लिमिटेशन थी वो यही रह गई। अच्छा, अब ये तो मैंने आप लोगों को बताया सिर्फ जो, जो इनकी डिफरेंट ब्रांचेज थी बुद्ध मार्ग की, कि ये ये थे, इनकी हम लोग इस तरह से आलोचना कर सकते हैं। तो आप लोग तो समझ गए होंगे क्या ब्रांचेज हैं, क्या चीजें हैं। अब हम आते हैं कि शंकर ने क्या गुल खिलाया है। शंकर आया इनकी आलोचना करने के लिए, आलोचना करके अपना वेदांत परोस दिया था। तो वेदांत में क्या-क्या गुल खिलाए हैं, कितना बकवास है, वो तो मैं कभी और चर्चा करूंगा। आज तो मैं सिर्फ ये दिखाऊंगा आप लोगों को कि इसने जो आलोचना की ना इन ब्रांचेस की, वो कितना जेन्युइन है और कितना समझ पाया था इसको। सम, पाली का त्रिपिटक का ती भी समझ में आया था कभी शंकर को, ये मैं दिखाता हूं अभी आपको। और फिर आपको ना वो जो research पेपर हैं, जो डिफरेंट रिसर्चर ने research की हुई है, उनके भी व्यूज दिखा दूंगा, उनके कंक्लूजन दिखा दूंगा, जिन्होंने इसके शंकर की आलोचना को भी कायदे से स्टडी किया और बुद्ध मार्ग की जो ब्रांचेज हैं उनकी भी कायदे से स्टडी किया, उनके भी पॉइंट दिखा दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्या इसने क्या आलोचना की थी। तो पहले तो एक बार रिवीजन यही है कि 18 ब्रांचेज हो गई थी सम्राट अशोक के समय में, और ये बात तो पूरी तरह से क्लियर हो गया था कि सम्राट अशोक ही उस समय ये बात तीसरी संगीति करा दिए थे कि भैया बुद्ध की ओरिजिनल बातें क्या हैं, तुम लोग अठारह ब्रांच खोल के बैठ गए हो। तो उस समय बुद्ध धर्म का कोई भी अपना स्पेशल प्रतिनिधि नहीं था, सब अलग अलग बातें कर रहे थे। तो यह पहले अस्थिरवाद की एक शाखा जैसा था और फिर बाद में स्वतंत्र हो गया। सर्वस्तिवाद की बात हो रही है। और इसके जो है दो संप्रदाय फिर से आ गए। मतलब जो सर्वस्तिवाद था शुरू में, सबसे पुराना स्थिरवाद है, अस्थिरवाद, जिसको कि लोग थेरवाद थेरवाद भी कहते हैं। तो इसमें से ना सर्वस्तिवाद निकला बाहर और इसके दो ब्रांच हुए थे, वैभाषिक और स्वतांत्रिक। और जो महायान निकला ना, जो दूसरा महायान, उस महायान में फिर ये सर्वस्तिवाद इंक्लूड हो गया था। तो उस महायान की फर्दर और दो ब्रांचें हैं, शून्यवाद और विज्ञानवाद। तो इसमें जो है ये चीज थी। अच्छा, ये सर्वस्तिवाद की इसने आलोचना की है शंकर ने, और सर्वस्तिवाद की तो आलोचना इन्होंने कर दी थी, मोगलीपुत्र तिस्स ने कर रखी थी ऑलरेडी कथावत्थु में, सम्राट के अशोक के समय में की थी, उसको भी चोरी कर लिया। इसकी अकल नहीं थी, बत्तीस साल की उम्र में मर गया। आपको तो पता ही है कैसे मरा था, गुदा में भगंदर हो गया था, बहुत दिक्कत होती थी, खून निकलता था। और फिर समझ सकते हैं भगंदर की बीमारी कितनी खतरनाक होती है, वो भी नौवीं सदी में। भक्तजन आजकल बताते हैं कि हमारे यहाँ हमारे ऋषि लोग आयुर्वेद खोजे लिए थे। परीक्षित के समय में इनका जो है धन्वंतरी वैद्य बैठा हुआ था, जा रहा था परीक्षित का इलाज करने, पता नहीं कौन सी दिशा में था। नौवीं सदी में बेचारे हमारे शंकर जो है इनको भगंदर हो गया गुदा में, इतने दिक्कत कष्ट में रहते थे बेचारे, घूम घूम के साउथ से नॉर्थ में आके पहुंच गए, केदारनाथ इलाज कराने पहुंच गए थे। बहुत दर्द होता था, जाके बेचारे ठंड लग गई, मर ही गए वहां पे बत्तीस साल की कम उम्र में। इनका पता नहीं आयुर्वेद ज्ञान कहाँ था। दुनिया को इनके बच्चे जो है ज्ञान विज्ञान और आयुर्वेद पढ़ा रहे हैं कि आयुर्वेद में इतना विज्ञान था, हमारा आयुर्वेद इतना विकसित था, इतना डेवलप था, क्या था क्या था, और शंकराचार्य को नहीं बचा पाए ये लोग। तो ये जो है ना, ये जो आलोचना किया है वो भी चोरी करके किया है। उसकी भी ऑलरेडी आलोचना मोगलीपुत्र तिस्स ने कर दी थी। जो स्थिरवादी थे उन्होंने पहले ही बता दिया था कि भाई सर्वस्तिवाद तुम नया ब्रांच खड़ा कर रहे हो, देखो तुम्हारे में क्या क्या गलती है। वही चीज उठा के इसने भी करनी शुरू की थी। तो यहाँ पे <clears throat> लिखते हैं कि इसके बाद सर्वस्तिवाद की आलोचना सम्राट अशोक के बाद के समय में प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में अस्तित्व में महायानियों ने भी खुलकर की है। पर क्या इससे बुद्ध धर्म का कुछ बिगड़ा, बुद्ध धर्म का कुछ बिगड़ा? पूछ रहे हैं कि मान लेते हैं कोई ये क्लेम करता है कि शंकर ने तो बुद्ध धर्म का खंडन कर दिया। अब यहाँ पे ये सवाल खड़े कर रहे हैं कि भैया ये बता दो हमें कि उसकी आलोचना तो ऑलरेडी महायानियों ने भी की है, थेरवादियों ने भी की है, तो उससे क्या बुद्ध धर्म का कुछ बिगड़ा था? अरे भाई वो बुद्ध धर्म का पार्ट ही नहीं था, जो ओरिजिनल थे वो खुद ही उसका खंडन कर रहे थे कि भैया तुम तुम बुद्धिस्ट नहीं हो, तुम बुद्ध मार्गी नहीं हो, तुम फर्जी एक ब्रांच खोल के बैठे हो, ऑलरेडी उसकी आलोचना कर रहे थे। यदि इन आलोचनाओं से बुद्ध धर्म नष्ट नहीं हुआ तो शंकर की आलोचनाओं से वह कैसे नष्ट हो सकता था? ये यहाँ पे प्रश्न है जो लोग खड़े करते हैं ना कि शंकर ने बुद्ध मार्ग को डिबेट में हरा दिया था, झूठ बोलते हैं, कुछ नहीं हुआ था। आगे अभी देखते जाए, मैं पूरा भी सबूत दिखाऊंगा मैं। <clears throat> अच्छा, इसके बाद से शंकर ने सर्वस्तिवाद और विज्ञानवाद और शून्यवाद की आलोचना की, ऐसा बताया गया है। लेकिन सवाल ये है कि यहाँ पे देखिए लिख रहे हैं कि ये भी न बुद्ध धर्म के प्रतिनिधि थे, ये सब कोई बुद्ध, ये विज्ञानवाद, शून्यवाद, सर्वस्तिवाद, ये सब जो है बाद में आई थी किताबें। इनमें से कोई भी किताबें क्या ये ब्रांचेज आई थी और ये स्कूल्स जो हैं बुद्ध धर्म को रिप्रेजेंट नहीं कर रही थी। बुद्ध धर्म की एक्चुअल शाखा से इनका विभेद था, वो लोग इनको बाहर भगा रहे थे, हटा रहे थे कि तुम हमारी ब्रांच नहीं हो, फर्जी हो तुम लोग। इनकी कोई आलोचना करके सोचता है कि हम बुद्ध की आलोचना कर दिए, उस पर ये सवाल पूछ रहे हैं कि न तो बुद्ध धर्म के प्रतिनिधि थे और न बुद्ध की मूल देशनाओं से संबंधित थे। ये तो खुद परस्पर विरोधी हैं और एक दूसरे की बुरी तरह से खंडन कर रहे थे। इनकी आलोचना शंकर ने की है और इनकी आलोचना करते हुए वे समझते हैं कि बौद्धों की आलोचना करते हैं। यह तथ्य शंकर की अपनी अज्ञानता का ढिढोरा पीटता है। शंकर को यह नहीं, यह पता ही नहीं था कि बुद्धिज्म क्या है। बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात के वर्ड हैं तो मैं लाइन बाय लाइन पढ़ता हूँ, थोड़ा आपको भी मजा आ जाएगा। वह बुद्धिज्म के नाम पर इधर-उधर टक्करें मारते रहे और बुद्धिज्म की एक भी बुनियादी बात को छू तक नहीं सके। ये सच्चाई है। शंकर जो है ना, बुद्धिज्म की एक जो बुनियादी बात थी उसकी जड़ तक या उसके पॉइंट तक पहुंच ही नहीं सका, इधर-उधर ही टक्कर मारते रहा। उसे निरस्त करने की तो बात ही छोड़ दीजिए। शंकर के ब्रह्मसूत्र भाष्य में पाली भाषा का कहीं एक शब्द तक उद्धृत नहीं है। किसी पिटक को उद्धृत करने की बात ही क्या करनी है। सुन लिया आपने, ये सच्चाई है। और ये सच्चाई तो ये है कि शंकर को पाली तक नहीं आती थी। ये जो ये सब लिखे थे ना सर्वस्तिवाद, महायानी, जो संस्कृत शंकर संस्कृत में, जिनको जो पाली वाले थे उसी समय बोले थे कि भाई तू फर्जी किताब है, फर्जी फर्जी क्लेम कर रहा है कि तीसरी चौथी सदी में, दूसरी सदी में बुद्ध आके तुझको स्पेशल उपदेश दे गए हैं। वो फर्जी फर्जी किताबें जो है ना संस्कृत में जो, उसकी ये आलोचना कर रहा था शंकर, उसी की आलोचना आज के ये सब करते हैं। इनकी औकात नहीं है कि बुद्ध के जो ओरिजिनल जो मूलभूत जो तथ्य हैं उस तक पहुंच सके, जिसको बाबा साहब ने स्वीकार किया था, उस तक आज तक इनके लोगों की हिमाकत नहीं हुई है कि उस मूल पॉइंट तक पहुंच सके। ये लोग ये नहीं फर्जी फर्जी किताबों को जिसको उसी समय भगा दिया गया था, उन किताबों की आलोचना करके और खुश हो जाते हैं कि हमने आलोचना कर दी, आलोचना कर दी। इस पर जो है डॉक्टर भरत सिंह उपाध्याय शंकर के बहुत बड़े प्रशंसक हैं। देखिए ये भरत सिंह उपाध्याय जो है ना शंकर के बहुत बड़े प्रशंसक हैं। ये बुद्ध धर्म पर लिखते हुए भी शंकर के प्रति सहानुभूति प्रकट करते जाते हैं, प्रकट करते ही जाते हैं। वही डॉक्टर उपाध्याय भी यह लिखने को विवश हुए, आचार्य शंकर की मूल बुद्ध धर्म विषयक अभिज्ञा मतलब ज्ञान के अभाव को छोड़कर और कोई हेतु उनके इस प्रकार लिखने का नहीं मिलता। सुना आपने, जो उनका सबसे बड़ा प्रशंसक है शंकर का, वो तक जो है लिख रहा है शंकर के बारे में।
कि उनको ज्ञान नहीं था बुद्ध मार्ग के, जो मूल जो विषयक है ना बुद्ध मार्ग के, उसके ज्ञान नहीं था, वो भी एक्सेप्ट कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे आलम प्रभु वाताम्बे लिख रहे हैं जय भीम सर जी, जय भीम, जय भीम आपको। तो ये सच्चाई है, ये लोग एक्सपर्ट हैं। अब ये आप कोई नहीं कह सकता कि ये कोई दूसरा बंदा कह रहा है, जो लोग एक्सपर्ट हैं वो तक स्वीकार कर रहे हैं कि शंकर जो है ना ब्रह्मसूत्र भाष्य में बुद्ध मार्ग को समझ ही नहीं पाया था, इसी हवा में तीर मार रहा था। आज भी ऐसी हवा में तीर मारते हैं, पूछ दीजिए, सबूत मांग लीजिए, नहीं मिल दे पाएंगे ये सबूत, बस हवा में ऐसे ही हवा मारेंगे, अरे ये कैसे हो गया, अरे वो बुद्ध क्षत्रिय थे, अरे जो है बुद्ध जो है राजा के परिवार में जन्म लिए थे, सात पैर कैसे चल दिए थे। ऐसे ही फर्जी फर्जी किताबें पढ़ेंगे, फर्जी फर्जी बातें करेंगे, सबूत मांग लीजिए, भाग जाएंगे डिबेट से, आएंगे नहीं आपसे, सबूत मत मांगिए इनसे। अच्छा, यहाँ पे <clears throat> आगे वो लिखते हैं कि उन उन मतलब बुद्ध की अवज्ञा में शंकर का अज्ञान या अल्पज्ञान ही कारण है और शंकर की बात, शंकर की चार बातों में से एक भी बात युक्ति संगत मालूम नहीं पड़ती। देखिए उनका प्रशंसक खुद बोल रहा है कि हमारे जो शंकर थे वो समझ नहीं पाए थे बुद्ध मार्ग को, युक्ति संगत बात नहीं बोल पाए हैं आलोचना में। शंकर को यह मालूम न था कि भगवान बुद्ध के मूल उपदेश क्या थे। देखिए ये उपाध्याय खुद कह रहा है, जो शंकर का सबसे बड़ा समर्थक है, वो कह रहा है, स्वीकार कर रहा है बेचारा। तो ये ये बात ना हम लोगों को समझनी होगी, अभी भी सोशल मीडिया के लोग नहीं समझ पा रहे हैं। अच्छा, इसमें और क्या है कि शंकर को यह मालूम न था कि भगवान बुद्ध के मूल उपदेश क्या थे और किस प्रकार उत्तरकालीन बौद्ध दार्शनिक सिद्धांतों का विकास हुआ। अतः उन्होंने उत्तरकालीन दार्शनिक सिद्धांतों का बुद्ध पर आरोप कर अपनी अभिज्ञता अनभिज्ञता का परि, परिचय दिया। डॉक्टर भरत सिंह उपाध्याय, बौद्ध दर्शन एवं अन, तथा अन्य भारतीय दर्शन, भाग दो, पृष्ठ 1025, नोट कर लीजिए, जाकर पढ़ लीजिएगा। वहां पे ये बातें लिखी हुई हैं कि भाई साहब वो समझ ही नहीं पाए थे, ये उपाध्याय जी खुद कर रहे हैं, दूसरा कोई नहीं कर रहा है। चलिए, अब विदेशियों का भी आपको वो चाहिए ना सबूत कि भाई विदेशी एक्सपर्ट क्या कहते हैं। तो देखिए, ये प्रसिद्ध जापानी विद्वान यामाकामी शोजन ने 1912 में छपी अपनी पुस्तक सिस्टम्स ऑफ बुद्धिस्टिक थॉट में कहा था कि शंकर को मौलिक स्रोतों के आधार पर बौद्ध दर्शन के अध्ययन का अवसर कदाचित नहीं मिला था। ये उन्होंने पेज 16 पे लिखा है। मतलब जो जापान का जो बंदा है ज्ञानी, अब विदेशी जो लोग हैं ना बड़े अच्छे लोग होते हैं, वो कभी भी किसी को डायरेक्ट हर्ट नहीं करते हैं। अब वो हर्ट नहीं करना चाहता है वेदांतियों को कि भाई उस समय कहते हैं ना ये लोग कि हमारे तो विदेशों में उन उन्नीसवीं बीसवीं सदी में जो है लोग तारीफ कर रहे थे साइंटिस्ट, तो क्वांटम physics का कौन साइंटिस्ट है, वो वेदांत का नाम लिया है, वेदांत का नाम लिया है, तो कार्ल सैगन ने ये कहा है, तो वो कहा है। अरे भाई साहब, जो एक्सपर्ट है ना, जो उसका स्टडी किया है, उससे जाके पूछो कि क्या लिखता है। ये लिख रहे हैं, ये इसके इस किताब में लिखे हैं, सिस्टम ऑफ बुद्धिस्टिक थॉट। जो साइंटिस्ट है ना, वो philosophy में ज्यादा उसका ध्यान नहीं होता है, ऊपर वाली चीजें पढ़ता है, एक दो शब्द नाम ले लेगा। और जहां नाम लिया है वहां बुद्ध मार्ग का नाम लिया है, बुद्ध धर्म का नाम लिया है। बुद्ध धर्म के साथ इसको प्रच्छन्न बौद्ध कहा जाता था, तो इसका भी कोई नाम लेता था, लेकिन कहता था कि लेकिन हमको उतना सही नहीं लगता है, इस तरह की बातें आती थी। उसमें भी ये लोग खुश हैं कि अरे नाम ले लिया, नाम ले लिया। ये जो विद्वान है पूरा किताब एक लिख दिया सिस्टम्स ऑफ बुद्धिस्टिक थॉट, वो बिना हर्ट करते हुए सच्चाई लिखते हुए क्या कहता है, ये नहीं कहता है कि उनको ज्ञान नहीं था, कह रहा है कि बौद्ध दर्शन के अध्ययन का अवसर कदाचित नहीं मिला था। मतलब समझ रहे हैं ना, समझने वाले समझ गए होंगे। कह रहा है कि वो पढ़ा ही पढ़ा ही नहीं था कभी बौद्ध दर्शन, ऐसे ही हवा में तीर मार रहा था शंकर। चलिए, ये तथ्य क्या दर्शा रहे हैं? यही कि शंकर बुद्ध धर्म संबंधी अपने अधकचरे ज्ञान के आधार पर ही उसकी आलोचना करते रहे, अंधेरे में ही हवा में तीर मार रहे थे। चलिए, तो ये यहाँ पे देखिए, ये लिखते हैं कि एक भटके हुए आदमी ने बुद्ध धर्म की क्या आलोचना करनी थी जिसने मूल ग्रंथों को देखा तक नहीं था, उनके अध्ययन करने की तो बात ही छोड़ दीजिए। इसीलिए शंकर से सहानुभूति रखने के बावजूद डॉक्टर भरत सिंह उपाध्याय जैसे विद्वान को भी कहना पड़ा है कि शंकर के समस्त प्रख्यानों का और उनके व्याख्यारों व्याख्याकारों के समस्त विस्तारों का इससे अधिक और तात्पर्य क्या हो सकता है कि सर्वस्तिवादी, विज्ञानवादी और शून्य सर्वशून्यवादी सभी परस्पर विरुद्ध सिद्धांतों के लिए को लिए अंधेरे में टटोल रहे हैं, जहां उनके आचार तत्व और तत्व ज्ञान की कोई संगति नहीं लगती, और जो एक अतीत स्थिर आत्मा की स्थिति माने बिना सभी प्रकार के प्रकाश और ज्ञान से रहित है। किंतु इतने में बुद्ध मंतव्य निराकृत नहीं हो जाता। उनकी नागार्जुन देखिए लिख रहा है, किंतु इतने में बुद्ध मंतव्य निराकृत नहीं हो जाता। ये उनका जो हिमायती है शंकर का, वो खुद बोल रहा है कि इतनी सारी जो बातें भी कहे हैं ना, इसे हवा में टटोल रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, इससे बुद्ध मार्ग खंडित नहीं हो रहा है, बुद्ध मार्ग नहीं खंडित हो रहा है शंकर से, ये लिख रहा है। आगे लिखते हैं कि उन, उसकी नागार्जुन मतलब शून्यवादी, धर्मकीर्ति, दिग्नाग, दोनों स्वतंत्र विज्ञानवादी थे ये, धर्मकीर्ति और दिग्नाग आदि की जो निषेधात्मक अथवा अर्ध निषेधात्मक व्याख्याएं केवल निराकृत होती हैं। ये साफ साफ लिख दिया है डॉक्टर उपाध्याय ने कि इन्होंने जो बात कहा है ना, वो नागार्जुन, धर्मकीर्ति, दिग्नाग इन्हीं में फंस के रह गए हैं। ये जो है वहां तक पहुंच ही नहीं पाए हैं बुद्ध मार्ग की जो एक्चुअल जो दर्शन है, जो पॉइंट है। और यही कारण है कि बुद्ध जो है ना पूरे विश्व में फैल गए। ये बात पूरी दुनिया जानती है। ये जो research होता है ना, शोध होता है ना, सोशल मीडिया में आपको बेवकूफ बनाया जा सकता है, दुनिया को नहीं बनाया जा सकता है। यही कारण है कि आप जाके देखिएगा जितनी हॉलीवुड की फिल्में आती है, चाहे वो कैप्टन अमेरिका का पार्ट थर्ड हो या एवेंजर हो, कहीं ना कहीं बुद्ध की मूर्ति जो है दिखा दी जाती है। बड़े-बड़े जो हॉलीवुड के स्टार हैं, घर में बैठ के बुद्ध की मूर्ति लगा लेते हैं। अरे भारत के जो स्टार हैं, बैठ के घर में पहुँच जाइए तो बुद्ध की मूर्ति जो है सर जो है लेके घर में लगाए रहेंगे शो पीस के रूप में। पूरी दुनिया जानती है, भले सिद्धांत विचार नहीं जानते हों, लेकिन इतना जरूर जानते हैं कि बुद्ध का मतलब क्या होता है। बुद्ध ने किसी, किसी को दुख नहीं पहुंचाया था, ना दुख पहुँचाने की बात की थी, उन्होंने ह्यूमैनिटी की बात की थी, ये पूरी दुनिया जानता है। वो अपने घर में जीसस, मुहम्मद और इनकी नहीं लगाएँगे, लेकिन बुद्ध की लगा लेते। यही अंतर होता है साथियों। लोग कहते हैं ना कि नास्तिक हो, नास्तिक हो, बुद्ध की बात क्यों करते हो? ये होती है कि जो धार्मिक है ना, जो नास्तिक है ना, सब बुद्ध, बुद्ध को एक्सेप्ट करते हैं। यही कारण है। यहाँ पे ईश्वर आत्मा वो तो एक अलग चीज हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे लास्ट में लिखते हैं कि संक्षेप में सर्वस्तिवादी, विज्ञानवादी, शून्यतावादी आदि आपस में एक दूसरे की कटु आलोचनाएँ करते रहे हैं। यदि उनकी उन आलोचनाओं से बुद्ध धर्म नष्ट नहीं हुआ तो शंकर द्वारा की गई उनकी आलोचनाओं से बुद्ध धर्म का बाल भी कैसे बांका हो सकता था। अच्छा, कुछ साथी जो हैं, कुछ मेंबर्स आए थे यहाँ पे। मैं साथियों बता दूँ कि ये जैसे ही प्रेजेंटेशन खत्म होता है तो फिर मैं आप लोगों को ऐड कर लूँगा, फिर बातें होंगी, जो डिबेट करना चाहते हैं उनसे डिबेट भी होगी, तो थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखें। जैसे ही ये चीज़ें कंप्लीट होती है, मुझे लगता है कि हाफ आवर और चाहिए मुझे, देन फिर ये कंप्लीट कर लूँगा। यहाँ पे शिवाली जी आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड दिखा रहा है, तो मैं कहूँगा कि आप जाकर फिर से एक बार उसको सही करके आएँ। देखिए क्यों नहीं डिवाइस कनेक्टेड दिखा रहा है। चलिए, अब इसके बाद से ये सारी पॉइंट हैं। तीसरे शंकर ने, हाँ, शंकर ने मूल बौद्ध साहित्य त्रिपिटक का कभी अध्ययन ही नहीं किया था। वह अपने अज्ञान में उन्हीं वादों में बुद्ध को धर्म समझते रहे, वादों को बुद्ध धर्म समझते रहे। अतः शंकर की आलोचना निर्मूल और निराधार है। बहुत सारे पॉइंट आएँगे। शंकर ने बुद्ध धर्म के किसी भी बुनियादी तत्व, आर्य सत्य, अष्टांगिक मार्ग, मध्यमा प्रतिपदा, प्रतीत्य समुत्पाद, निर्वाण आदि पर न उंगली उठाई है, न व, न वह उठा सकने की स्थिति में ही थे। समझ रहे हैं? ये जो बुद्ध धर्म के जो फर्स्ट पार्ट में मैंने दिखाया था, जो एक्चुअल पॉइंट है, उस पर तो वो बेचारा उंगली उठा ही नहीं सका है, स्थिति में ही नहीं था, समझ भी नहीं पाता ना वो कि है क्या चीज है। अतः वह बुद्ध धर्म को कैसे नष्ट कर सकते थे। ये सारे पॉइंट खड़े हो रहे हैं, ये समझना होगा। ये Philosophical War है, इसको और अच्छे से समझिए। अब जो है, अभी तक तो आपने देखा कि हमने जो ब्रांचेस थी बौद्ध मार्ग की उसका देखा, इनका खंडन का क्या टाइप था वो देखा। अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि इस पर जो मूल्यांकन किया गया है ना, कि शंकर ने जो आलोचना की है वो कितना सही है, वो भी पॉइंट मैं दिखा देता हूँ। अब देखिए, <clears throat> पहला तो पॉइंट ये था कि शंकर जो है ना, वो सर्वस्तिवादी मतलब कि सर्वस्तिवादी दोनों पॉइंट में कंपेयर कर रहा हूँ कि सर्वस्तिवादी का ये खंडन किए हैं तो सर्वस्तिवादी जो मानते थे कि पृथ्वी आदि भूत है, रूप और चक्षु आदि भौतिक पदार्थ है। परमाणुओं में खर मतलब तीव्रता का गुण, देखिए ध्यान से दीजिएगा, परमाणु शब्द आ रहा है ना यहाँ पे। सर्वस्तिवादियों का मानना था कि परमाणुओं में खर, खर का मतलब होता है तीव्रता का गुण, स्नेह मतलब मिलने का गुण, इरण यानी गति का गुण, मतलब पर वो मानते थे उस समय कि परमाणु भी जो है ना उसमें गति होती है। आ, हम लोगों ने आजकल science ने खोज भी निकाला है कि परमाणु में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होता है। इस तरह की ये लोग बात किए थे सर्वस्तिवादी। अच्छा, उष्ण गर्मी का गुण होता है, मतलब एनर्जी भी होता है, ये सब बात जो है ना सर्वस्तिवादी मानते थे। अब इसका ही खंडन करने चला था शंकर ने, देखिए क्या खंडन करता है। शंकर ने सर्वस्तिवादी सिद्धांत को पूरी तरह समझ न पाने के कारण परमाणु के स्थान पर अणु मतलब अणु हेतुक लिखा है। उन्हें या तो अणु और परमाणु का अंतर ज्ञात नहीं है या फिर वे असावधानी से ऐसा लिख रहे थे। सुना आपने? मतलब सर्वस्तिवादी जिनका खंडन करने गया था वो परमाणु की बात कर रहे थे, उसकी जगह पर ये अणु लिख के गाना अलग ही गा के चला आया। चलिए सेकंड पॉइंट देख लीजिए। शंकर ने अपने भाष्य में बौद्धों का खंडन करते हुए पचस्कंधी रूप शब्द का प्रयोग किया है। यह शब्द का बौद्ध दृष्टि से अपरिभाषिक और गलत प्रयोग है। सुना आपने? यहाँ पे भी जो खंडन किया है वो भी सही नहीं किया है, गलत किया है। थर्ड पॉइंट, शंकर ने सर्वास्तिवादियों की आलोचना करते हुए उन्हें त्रिक्षण अस्थायित्व भाव को मानने वाला कहा है। इसका अर्थ है तीन क्षण तक अस्थायी रहना। वास्तविकता यह है कि क्षणिकवाद पर प्रतिष्ठित कोई भी बौद्ध संप्रदाय वस्तु के त्रिक्षण अस्थायित्व को नहीं मानता। यह त्रिक्षण अस्थायित्व का सिद्धांत असल में न्याय वैशेषिक का है। शंकर या तो अज्ञानता के कारण तबेले की बला बंदर के सिर मढ़ रहे थे, मढ़ रहे हैं, या फिर बौद्धों की आलोचना करने के लिए बहाने ढूंढ-, ढूँढने के प्रयत्न में जानबूझकर पहले उनके गले में किसी दूसरे का सिद्धांत डालकर और फिर उसकी भर्त्सना करके अपनी विद्वता दिखा रहे हैं। सुन लिया आपने? क्षणिकवाद का ये गए थे आलोचना करने, बेचारा उसका भी आलोचना नहीं कर पा रहे हैं। तबेले की बला बंदर के सर मढ़ रहे हैं। यही होता रहा है। सोशल मीडिया में क्या हो रहा है? कोई भी बुद्ध की आलोचना कर पाता है? नहीं कर पाता है। किसकी आलोचना करता है? कभी ललित विस्तर की, कभी क्या करेगा किसी आलतू फालतू कोई जिन चरित्र की उठा लेगा, कोई जो लोकल किताब है जो बहुत बाद में लिखी गई है उसकी उठा लेगा। ये लोग इस स्थिति में ही नहीं है कि जो मूल सिद्धांत है ना, जो एक्चुअल में मैं क्या कहता हूँ कि आपको आलोचना करना है ना तो पॉइंट उस पॉइंट पे कीजिए ताकि आप समझा सके। अब ये वेदांत की ऐसी कटाई हुई है ना, ऐसी कायदे से कटाई हुई है कि पूरी दुनिया समझ गई कि हाँ ये फर्जी है, लेकिन बौद्ध मार्ग को कोई नहीं समझा सका है। इसलिए नहीं समझा पाया क्योंकि ये लोग कभी समझ ही नहीं पाए क्या था। ये देखिए, ये मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ, कुछ भी बके जा रहा है, हवा में तीर मारा जा रहा है, समझ भी नहीं पा रहा है कि इनकी सिद्धांत हैं क्या। चलिए, अच्छा यहाँ पे विकास चंद मौर्य लिखते हैं, good going sir, continue your work. Thank you, thank you Vikas Chand Maurya ji आपका। <clears throat> तो इसके बाद से अब मैं आप लोगों को हाँ फोर्थ पॉइंट भी दिखा देता हूँ। शंकर ने सर्वस्तिवादियों के प्रसंग में निरूपाख्य शब्द का प्रयोग किया किया है, जो चिं, चिंत्य है। रूप के साथ संबंध मिलाने के लिए यहाँ यही शब्द निरूपाख्य होना चाहिए था। देखिए यहाँ भी गलती कर दिया है, निरूपाख्य लिख दिया है यहाँ पे। ये आप देख रहे होंगे इसने जो छोटा ई लगा रखा है, बड़ा ई होना चाहिए था यहाँ पे, मतलब व्याकरण की भी गलती किया है। और आपको तो पता ही है, इससे सीधे सीधे अर्थ ही बदल जाता है। संग पांचवा पॉइंट है, शंकर कहते हैं कि अविद्या आदि का निरोध दो ही हालात में प्रवर्तित हो सकता है, या तो वह सम्यक ज्ञान से उत्पन्न हो जिसमें यम नियम आदि परिकरों की भावना भी सन्निहित है, अथवा वह सब स्वतः एवं उत्पन्न हो जाए। यदि इनमें से पहली स्थिति को माने तो शंकर कहते हैं कि निर्हेतुक विनाश शाभुग्य पगम सिद्धांत जो बौद्धों को मान्य है वह असिद्ध हो जाता है। सुन लिया आपने, शंकर का ये कहना था कि जो भी बौद्ध मानते हैं तो उसका मतलब कि वो गलत ही चीज है, ये कहना था शंकर का। <laughs> मुझे तो हंसी आ रही है इस शंकर पे, जो बेचारा बुद्ध मार्ग के एक ब्रांच तक को भी सही से नहीं समझ पाया, आलोचना तक सही से नहीं कर पाया है। बुद्ध की तो छोड़ दीजिए, उनके ब्रांच तक को भी ये नहीं समझ पाया था, जिनकी आलोचना ये करने निकला था, जिसका तांडव किया जाता है कि भाई उन डिबेट में हरा दिया था, ये कर दिया था, वो कर दिया था, फर्जी फर्जी की बातें। अरे इसने किताब तक खुद नहीं लिखी है, इसकी किताब तक चौदहवीं और पंद्रहवीं सदी में जो मध्वाचार्य है वो लिखा है, वो लिख के अपना क्लेम किया है कि बुद्ध नहीं, ये शंकराचार्य जो है डिबेट में ये किए थे वो किए थे, फर्जी की गाथा। सबूत भी नहीं मिला है नाइन्थ सेंचुरी में। बाद में कोई और गप छान रहा है, जैसे आजकल ये सब गप छानते हैं, राम का, कृष्ण का, इसका बीच में आठ सौ साल मुगल आके और मुस्लिम आके यहाँ पे शासन कर गए, अंग्रेज आके शासन कर गए, तब कोई गाथा गाने वाला नहीं था। आज बैठ के ये राम की महिमा बता रहे हैं, कृष्ण की महिमा गा रहे हैं, वही चीज हुआ था चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में गाई गई इसकी गाथा। उस समय तो बेचारे की ऐसी खटिया खड़ी कर दी गई थी इसकी, ये आप देख ही रहे होंगे, ये सारे विद्वान लोग बता रहे हैं कि कुछ नहीं समझ पाया था उस समय, ये चला था डिबेट में खंडन करने। चलिए, तो यहाँ हमारा कहना है कि यह निर्हेतु कवि कविनाश भयुपगम का सिद्धांत तो सर्वस्त सर्वस्तवादियों का भी कभी रहा ही नहीं है। यहाँ पे भी नहीं समझ पाया, जो बोल रहा है ना कि बुद्धिस्ट ये कहते हैं वो कहते हैं, यहाँ पे भी नहीं समझ पाया है। वह किसी दूसरे का अथवा अपना कपोल कल्पित सिद्धांत बना के अब बौद्धों के सिर पर मढ़ कर खामोखाह उनकी निंदा कर रहे हैं। ये तो वही वाला हाल हो गया जब मैं एक पोस्ट देखा जिसमें बोल रहा था कि बुद्ध का जन्म जो है थी उनकी माता जो है हाथी आ गया था, क्या आ गया था उस पे, वही मुझे हंसी आ जा रही है कि मतलब खुद से ही अपना एक सिद्धांत बना लो, अब मढ़ दो किसी और के मुंह पे, बस उसी ने कहा है, ऐसे ही हवा में, तो वही चीज चल रही है यहाँ पे। अच्छा, यहाँ पे जो है <clears throat> एथि, आ, लिखते हैं atheism is the best Google, I love sir ji and Amit ji. Ji thank you, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत शुक्रिया। तो इस तरह से जो है ना, ये जो शंकर था ना, ये इसी तरह से हवा में हवाबाजी किया था। इसके नाम पर ये जो बाद में मध्वाचार्य जो किताब लिखा है, हवाबाजी में किताब लिखा है, कुछ नहीं कर पाया था, समझ तक नहीं पाया था, ये लोग समझ ही नहीं पाए बुद्ध मार्ग को कभी। बस एक होता है ना कि जब सामने वाला नहीं है तो एक तरफा अपनी किताब में कुछ भी क्लेम मार दो। अब बुद्धिस्ट तो तेरहवीं चौदहवीं पंद्रहवीं सदी के बाद से बहुत कम थे, थे नहीं, और बाकी लोगों को अशिक्षित बना दिए, तो वो लोग जान भी नहीं पाए कि अपनी किताब में लिख क्या रहा है, समझ ही नहीं पाए। अब वो अपना एक तरफा लिख दिया, और लिखा भी क्या अब पकड़ में आ रहा है। सारे विद्वान खोल खोल के बैठे हैं किताब की, भैया तो हम पढ़ें देखें तुम खंडन कर पाए थे, तब पता चल रहा है कि नहीं तो कुछ नहीं खंडन कर पाया था, ऐसे ही हवा में तीर मारी जा रही है। अच्छा, यहाँ पे योजनाज व्लॉग लिखते हैं, जगने की क्षमता बुद्धा है, जागने की क्षमता बुद्धा है, जगा हुआ मनुष्य जिस पेड़ पर चलते वो धम्म है, अपने मन एकाग्रित या केंद्रित करना संघ है। नमो बुद्धाय science जर्नी जी। जी जी, नमो बुद्धाय योजना व्लॉग्स, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो ये पॉइंट जो है ना, आप यहाँ से हम लोगों को समझने की ज़रूरत है कि क्या चीज़ें चल रही है। चलिए मैं आप लोगों को और पॉइंट दिखाता हूँ, अभी तो और भी मज़ेदार पॉइंट है। अभी तो मैं कुछ ऐसे पॉइंट दिखाऊंगा आप लोगों को कि आज पूरी तरह से खाल खींच जाएगी। आज के बाद, आज स्ट्रीम के बाद से ना फिर कोई शंकर के नाम पर आपको कभी नहीं ठग पाएगा, कोई भी नहीं ठग पाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसीलिए शंकर के प्रति सहानुभूति रखने वाले डॉक्टर भरत सिंह उपाध्याय को भी लिखना पड़ा है। इससे यह मालूम पड़ता है, देखिए उसने बहुत जगह लिखा है। भरत सिंह उपाध्याय जो था ना, भले ही शंकर से रखता था सहानुभूति, लेकिन जब बैठा किताब की उसकी लिखने के लिए शंकर का और जो डिबेट वाले पॉइंट को, तो बार-बार उसको भी लिखना पड़ गया कि अरे शंकर महोदय आपने यहाँ यहाँ पे गलती की है, उसको भी लिखना पड़ गया। तो ये देखिए क्या लिखता है, इससे यह मालूम पड़ता है कि शंकर अपने प्रतिपक्षी हो, मतलब ये शंकर का जो चेला है अभी डॉक्टर भरत सिंह उपाध्याय आज के पिछले इसमें, वो लिखते हैं कि शंकर अपने प्रतिपक्षियों पर इस सिद्धांत का आक्षेप मतलब आरोप करना चाहते हैं कि वस्तुएं निर्हेतुक अर्थात बिना किसी कारण के विनाश को प्राप्त होती हैं। हम जानते हैं कि सर्वस्ववादियों का या बौद्ध धर्म के अन्य किसी संप्रदाय का ऐसा अभिप्राय कभी नहीं रहा है। ये भी एक्सेप्ट कर रहा है नहीं भैया, बुद्ध धर्म या उसके ब्रांच ये सब बातें नहीं कहती हैं, आप फर्जी आरोप लगा रहे हो। अतः यही कहना पड़ेगा कि शंकर ने सर्वस्ववादियों को वैनाशिक कहकर उनको भी शून्यवाद से उपरक्त करना रंगना चाहा है और इसी का परिणाम यह हुआ कि निर्हेतुक विनाश का प्रसंग उन्होंने सर्वस्तिवादियों के ही मत्थे मढ़ दिया है। देखिए, था किसी और का, बता दिया किसी और को। विवश होकर यही कहना पड़ता है कि आचार्य शंकर ने यहाँ सर्वस्तिवाद के मूल सिद्धांत को नहीं समझा है और उसे एक ऐसा गलत रूप प्रदान किया है जो उसका नहीं है। ये कह रहे हैं डॉक्टर उपाध्याय पूर्वोक्त पुस्तक पृष्ठ 1008 10 पे। ये ये सच्चाई है। इनके प्रशंसक जो थे ना, उन लोगों तक को एक्सेप्ट करना पड़ गया कि भैया हमारे जो साहब थे, हमारे जो शंकराचार्य थे, बहुत बड़ी गलती करके गए हैं, समझ ही नहीं पाए थे बात क्या चल रही है, गा क्या रहे हैं। अब यहाँ पे जापानी विद्वान यामाकामी शोजन का कहना है कि शंकर यहाँ गंभीर गलत प्रस्तुतिकरण के दोषी हैं। ठीक है ना, ये बात इन्होंने लिखी है पेज 168 पर सिस्टम ऑफ बुद्धिस्टिक थॉट पे कि शंकर जो हैं यहाँ पे गंभीर गलत प्रस्तुतिकरण के दोषी हैं। मतलब फर्जी का आरोप लगा रहा है, एक तरफा आरोप। इससे पता चलता है कि शंकर न कभी बौद्धों से ना डिबेट भी नहीं किया होगा, नाम सुनते ही ना पिछवाड़े भाग जाता होगा, देखता होगा कि अच्छा उधर बुद्धिस्ट आ रहे हैं तो पीछे से इधर से निकल के भाग लेता होगा, कभी दे, देख के इसकी हिम्मत नहीं पड़ी होगी। कहाँ से पड़ती, ये तो खाल खींच लेते बुद्धिस्ट सबसे बैठ के, बोलता ना कि भैया आपके ये है, वो तो ठहाका लगा के हंसते ही इसकी वैसे ही पैंट गीली हो जानी थी। जब किताब में ऐसी आलतू फालतू लिख रहा है जो उनकी है ही नहीं, वो बोल रहा है कि वो उनकी है, ऐसे ही फालतू की बातें चल रही हैं यहाँ पे। तो ये तो ये आज के विद्वान लोग हैं जो पूरा किताब पढ़ पढ़ के खोज के एक एक चीज सामने लाकर रख दे रहे हैं, सीधे सीधे कह रहे हैं कि यहाँ गलत प्रस्तुतिकरण कर रहा है। बताइए। अच्छा, इसके बाद से सिक्स्थ पॉइंट था कि शंकर की आपत्ति है कि यदि सम्यक ज्ञान को स्वयं स्वतः उत्पन्न हुआ माने तो मोक्ष मार्ग के उपदेश की ही व्यर्थता सिद्ध हो जाती है। बौद्धों के मामले में वह यह आपत्ति करते हैं, परंतु ब्रह्मसूत्र 114 के भाष्य में खुद यही कुछ उन्होंने ठीक माना है। सुन लिया आपने? बौद्धों को बता रहा है कि बौद्ध लोग तो ऐसा कहते हैं, ये चीज अपने आप स्वतः उत-, वो हो जाता है, मोक्ष मार्ग के उपदेश से व्यर्थता सिद्ध हो जाती है, मोक्ष मार्ग की जरूरत नहीं है, स्वतः सम्यक ज्ञान स्वतः ही उत्पन्न हो गया है। ये खुद बोल रहा है। आपने क्या बोल रहा है ब्रह्मसूत्र के 114 में कि यही चीज बोल रहा है कि वहां आत्म साक्षात्कार स्वरूप मोक्ष को स्वयं ही माना है, स्वयं स्वतः उत्पन्न मान लिया है। मतलब कि आपका कुत्ता कुत्ता और मेरा कुत्ता टॉमी, समझ रहे मेरी बात को? वही बात ये कह रहा है, सही है, और बोल रहा है कि वो लोग ये बात कर रहे हैं तो वो गलत है। शंकर प्रशंसक डॉक्टर उपाध्याय इस दुरंगी, <laughs> देखिए शंकर को दुरंगी बोल रहे हैं, दुरंगी से आहत होकर चिल्ला पड़े हैं और विरुद्ध होने पर भी विरुद्धत्व क्यों कल्पित किया जाता है हे महावेदांतिन। ये देखिए लिखा है, उस चिल्ला रहे हैं कि भाई साहब मतलब अविरुद्ध होने पर भी विरुद्धत्व क्यों कल्पित किया जाता है।
<laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं, सेवेंथ पॉइंट दिखा देते हैं। शंकर ने अनुस्मृत्यश्च सूत्र के भाष्य में सर्वस्तिवादियों पर आक्रमण करते हुए कहा है, अर्थात वैनाशिक सभी वस्तुओं की क्षणिकता को स्वीकार करते हैं। यह सरासर गलत बात है। सर्वस्तिवादी संपूर्ण वस्तु की क्षणिकता की कहीं बात नहीं करते, वे तो सर्वमस्ति सब है को मानने वाले होने के कारण ही तो सर्वास्तिवादी कहलाते हैं। देखिए, ये मूलभूत समझ भी नहीं पाया था कि इन लोगों का सिद्धांत क्या था। हवा में थी, मुझे लग रहा है ना कि ये शंकर जो था ना, इसको खामोखा जो मध्वाचार्य है हीरो बना दिया। और ब्राह्मणवादियों के पास तो आपको पता ही है, ये तो घर में छुपे हुए लोग थे, इनकी तो कभी हिम्मत ही नहीं पड़ी कि ये कभी किसी से डिबेट उबेट कर पाए, कोई बात करें। ऐसे ही मुगल शासन जब आया तो उसके चाटुकार बन गए, इन लोगों में इतनी हिम्मत ताकत थी नहीं कभी वो कर पाए, लड़ उड़ पाए, चाहे कुछ कर पाए। ऐसे ही फर्जी में ही किताब लिख दी है सब, कभी डिबेट नहीं किया होगा ये, मैं गारंटी देता हूँ। गया भी होगा तो पैंट गीली करके भागा होगा ये। साफ साफ पता चल रहा है कि समझ तक नहीं पा रहा है कि इन लोग क्या सिद्धांत है। हाँ। <clears throat> अब मान लीजिए कि मैं हूँ, मैं नास्तिक हूँ यहाँ पे, अब कोई मुझसे धार्मिक आए, कहे कि नहीं नहीं तुम जो है ना, तुम धार्मिक हो, तुम जो है कृष्ण के भक्त हो, तुम ना राम के भक्त हो, मगर फर्जी कुछ भी हम पर गा के चला जाए, कहे कि भैया हम तो उनको डिबेट में हरा आए, आप मान लोगे? नहीं मानोगे ना। अरे जब वो मेरे विचार ही आज तक नहीं समझ पाया, कुछ भी आलतू फालतू मेरे ही सिर मढ़ कर उसका खंडन करके निकल ले, वो उसका माना जाएगा। वह यही चीज चल रही है शंकर के साथ। अच्छा, यहाँ पे किशन कुमार जी सुपर स्टिकर किए हैं, बहुत बहुत आभार आपका किशन कुमार जी। इसके बाद से ट्रूथ फैक्ट knowledge ने भी सुपर स्टिकर किया है, आपको भी बहुत बहुत आभार ट्रूथ फैक्ट knowledge. अच्छा, तो यहाँ पे ये जो बातें आ रही हैं इसमें आपको साफ-साफ दिख रहा होगा। ये लिखते हैं आगे इसमें, भगवान शंकर ने, <laughs> ये देखिए इसको भगवान भी कहते हैं सब शंकर को, ये भगवान लायक था नहीं। आज तक पूरी दुनिया में कोई भगवान हुए हैं तो सिर्फ एक ही भगवान हुए हैं, वो हैं बुद्ध। उन्हीं को भगवान की भगवान कहा जाता है, बाकी दुनिया में कोई भगवान नहीं हुए हैं, बाकी सब काल्पनिक हैं। तो पूछते हैं ना कि भैया भगवान क्यों कहते हो? अरे भगवान का मतलब वही होता है राग द्वेष मोह से ही सबसे जो दूर हो वही भगवान कहलाता है, वही महामानव थे, भगवान थे। ये सब नहीं था ये शंकर, इसकी कहानी है पूरी पूरी इसकी कहानी दिखाई गई है। लिखा गया है कि ये जो है आत्मा को मानता था और किसके आत्मा में घुस गया था, फिर स्त्रियों वेश्याओं के साथ संभोग करके एक महीना रहा, फिर गया था मंडन मिश्र के बीवी से डिबेट करने के लिए। फर्जी बात है, ये राग द्वेष मोह ये जानता ही है, ये भगवानों का नहीं है। यहाँ पे लिखते हैं शंकर के पक्षधर डॉक्टर उपाध्याय लिखते हैं इस सूत्र, भगवान शंकर ने स्मृति के सवाल को लेकर ही क्षणिकवाद की अनु, अनुपयुक्तता दिखाई है, किंतु अपने भाष्य के प्रारंभ में वे कुछ ऐसे शब्द कह गए हैं जिसके कारण उन्होंने अपनी स्थिति बड़ी खराब कर ली है। हम जानते हैं कि सर्वास्तिवादियों पर और कोई आरोप भले ही लगाया जा सके, किंतु यह सिद्धांत उनके मत्थे मढ़ना कभी न्याय नहीं है कि संपूर्ण वस्तु की क्षणिकता का उत्पादन वे करते हैं, उत्पादन वे करते हैं।
वास्तव में जो बात हुई है वह यह है कि शंकर ने सभी बौद्ध संप्रदायों को वैनाशिक ही समझा है। ये देखिए, ये खुद उनका चेला कह रहा है कि वो जो है ना सबको वैनाशिक समझ लिए थे, समझ नहीं पाए थे, और यही उनकी गलती है। देखिए लिख भी दिया, यही उनकी गलती है, ऐतिहासिक रूप से भी और तात्विक रूप से भी। ये लिखा है डॉक्टर उपाध्याय ने पूर्वोक्त पुस्तक पृष्ठ 1015 पे। अब बताइए अब क्या बच गया? यही जब उनके चेले तक एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हमारे गुरुजी नहीं समझ पाए थे। यही दयानंद सरस्वती का हाल है आर्य समाजी का, वो भी नहीं समझ पाया बुद्ध मार्ग को, लिख दिया तेरहवां समुल्लास चला, ग्यारहवां बारहवां समुल्लास सत्यार्थ प्रकाश में चल गया था बौद्ध जैन को आलोचना करने, उसको समझ में नहीं आया कि बुद्ध अलग है महावीर अलग है, दोनों को एक ही बता दिया, जिन है जिन। ऐसी हवा में तीर मारते रहा, पाली का प नहीं जानता था, चला आलोचना करने बैठ गया था। उसका मैंने किया है stream S J L thirty seven, लोग पूछते हैं ना, बता देता हूँ, S J L forty four दो स्ट्रीम की है मैंने उस पर, देख लीजिएगा। कोई भी स्ट्रीम करता हूँ तो शुरू के एक घंटे दो घंटे जो है जिसमें अगर ओपन डिबेट इनविटेशन नहीं है तो उसमें मैं पहले लेक्चर देता हूँ, प्रेजेंटेशन देता हूँ, देन फिर डिबेट स्टार्ट होती है। तो देखिए उसमें मैंने बताया है, पूरा दिखाया है उसका काला चिट्ठा, आगे भी स्ट्रीम होगी और भी उस पर। तो यहाँ से ये बात स्पष्ट है कि शंकर बौद्धों का खंडन कर सकने की स्थिति में कभी थे ही नहीं, क्योंकि उनके पास उनकी बाबत पूरा ज्ञान ही नहीं था। कभी वे कोई गलती करते हैं, कभी कोई। ऐसा व्यक्ति बुद्ध धर्म का शास्त्रार्थ में क्या बिगाड़ सकता था? सही बात है, बिल्कुल सही। जो आदमी सही से प्रस्तुतिकरण नहीं कर पा रहा है, जो समझ ही नहीं पाया सिद्धांत को, क्या डिबेट किया होगा, क्या कहा होगा। शंकर की आलो एट्थ पॉइंट, शंकर की आलोचना का स्तर इस तरह का ही रहा है। ब्रह्मसूत्र में उन्होंने अपने भाष्य करते हुए लिखा है, क्या लिखा है सुनिए। ब्रह्मार्थ मतलब जगत के पदार्थ प्रत्यक्ष हैं, विज्ञान पदार्थ नहीं है, हमारे चित्त का खेल है, हमें दिखाई नहीं दिखाई देते हैं। शून्यवाद पदार्थ ही नहीं, चित्त भी नहीं, सब शून्य है। इन तीन परस्पर विरोधी उपदेशों को देने वाले सुगत बुद्ध ने असंबद्ध प्रलाप किया है। सुन लिया आपने, बुद्ध को ये लोग सुगत देव कहते थे। आप जितना भी देखिएगा ना, सेवन सेंचुरी बाणभट्ट भी सुगत लिखते हैं, बारह तेरहवीं सदी का जो माधवाचार्य है वो भी सुगत लिखता है, मध्वाचार्य भी लिखता है, सुगत ही लिखता है, शंकर भी ये सुगत बोल रहा है, सब लोग सुगत देव ही कहते थे। इंस्क्रिप्शन मिला ना पिपरहवा, वहां पे भी सुगत ही मिला हुआ है, सुगत या सुकिति मिला हुआ है, सुगत ही नाम था इनका एक्चुअल। सिद्धार्थ सिद्धार्थ ये महायानिया सब अपने संस्कृत की किताब में लिखना शुरू किए हैं, सिद्धार्थ सिद्धार्थ, ये समझना पड़ेगा आप लोगों को। <clears throat> तो असंबद्ध प्रलाप किया है, प्रजाओं के प्रति अपना विद्वेष दिखाया है, प्रजाओं का विमोहन किया है तथा बुद्ध का मार्ग कल्याण का मार्ग नहीं है। ये शंकर भाष्य में लिख रहा है शंकराचार्य। अब सोचिए, जिस बेवकूफ को ये तक नहीं पता है कि भैया बुद्ध के महापरिनिर्वाण के 700-800 साल बाद शून्यवाद आया है, इतने सालों बाद जो है विज्ञानवाद, योगाचार, ये सब चीजें आई हैं, ये बुद्ध के वचन नहीं है। क्या लिख रहा है ब्रह्मसूत्र में? इन तीन परस्पर विरोधी उपदेशों को देने वाला सुगत बुद्ध ने असंध प्रलाप किया है। अरे बेवकूफ व्यक्ति भाई साहब, ये बुद्ध के नहीं है, बुद्ध का प्रलाप नहीं है, बुद्ध का इनसे लेना देना भी नहीं है। अरे बुद्ध तो जानते तक नहीं है कि उनके मरने के 700 साल बाद ये ये ब्रांचेज खोल लेंगे बौद्ध भिक्खु। ये तुम्हारे पूर्वज थे जिनकी औलाद तुम अब निकले हो। जैसे उन लोगों ने ब्रांच बनाई वैसे तुमने शैव मार्ग बना लिया, वज्रयान तंत्रयान से निकल के अपना शैव पंथ स्थापित कर लिया। ये तुम्हारी बाप दादे थे, तुम उनकी औलादे हो जिनने ये ब्रांच बनाई है, तभी तो तुमको प्रच्छन्न बौद्ध कहा गया। अभी आगे मैं दिखाऊंगा इनको, चलते हैं आगे। यहाँ पे ये लिखते हैं कि शंकर को यह पता ही नहीं कि बुद्ध का त्रिपिटक में अपना मत क्या है। उन्हें यह भी नहीं मालूम कि विज्ञानवाद और शून्यवाद के सिद्धांत तो बुद्ध के परिनिर्वाण के शताब्दियों बाद अस्तित्व में आए। जैसे शंकर पाली त्रिपिटक के विषय में कोरे हैं, वैसे ही बाद के दार्शनिकों व उनके सिद्धांतों के मामलों में भी। मतलब शंकर को कतई नहीं पता था, बुद्ध के बारे में भी नहीं ठीक से पता था और उनके ब्रांचेज के बारे में भी नहीं पता था, तभी तो ऐसे ही कुछ भी गढ़े जा रहा था। उन्होंने धम्मकीर्ति को दिग्नाग को ही बुद्ध धर्म का सर्वस्व मान लिया। समझ रहे हैं, धम्मकीर्ति सेवन सेंचुरी, दिग्नाग, इन लोगों को ही इसने बुद्ध धर्म सर्वस्व मान लिया है। वे असंग और वसुबंधु के ग्रंथों से एकदम अपरिचित मालूम पड़ते हैं। बुद्ध ने कुछ भी परस्पर विरुद्ध नहीं कहा है। ये देखिएगा, ध्यान रखिएगा, ये आरोप लगाया था ना, ये सही बात ये है कि बुद्ध ने कुछ भी परस्पर विरुद्ध नहीं कहा है। ऐतिहासिक विकास के ज्ञान से एकदम कोरे शंकर अपने इस अज्ञान के लिए बुद्ध की निंदा कर रहे हैं, जबकि निंदा का पात्र यदि कोई है तो वे स्वयं हैं। प्रजाओं को शांति का मार्ग दर्शाने वाले बुद्ध को बकवास करने वाले, प्रजा के द्वेषी और प्रजा को मोह में डालने वाले बताना एकदम निराधार, कपोल कल्पित, निर्मूल और दुर्भावनापूर्ण है। ये बातें आ रही हैं। तो यहाँ पे सवाल खड़े किए हैं। अभी इन्होंने पूछ दिया कि भैया शंकर को चाहिए था कि जितना बयानबाजी भाषणबाजी किए हैं उसकी जगह पर उदाहरण देते हैं कि कहाँ उन्होंने बकवास की है बुद्ध ने, कहाँ वे दलील देते कि कैसे उन्होंने कौन सी बात बकवास है, कैसे और कब उन्होंने प्रजा से द्वेष किया है तथा कब और कैसे प्रजा को मोह में डाला है, और बिना किसी प्रमाण के जो मुंह में आए वही निरर्गल बात लिख देना विद्वता नहीं, ये बकवास होता है। ये बात होनी चाहिए थी। आज आप देखेंगे कुछ लोग पहुंच जाते हैं कहने के लिए ये, ये है वो है, वहीं से यही शंकर की बकवास पढ़ के आते हैं जिसकी खुद आज खाल खींच रही है, सच्चाई सामने हो रही है। और ये बात मैं अपने पर्सनल तौर पे नहीं कह रहा हूँ, ये विद्वानों जो विद्वान जो research किए हैं देश विदेश के, उनकी सारी चीजें दिखा रहा हूँ मैं। यही देखिए, ये शंकर के प्रशंसक डॉक्टर उपाध्याय भी यह लिखने को मजबूर हैं कि आदि कल्याणकारी, मध्य कल्याणकारी और अंत कल्याणकारी मार्ग का उपदेश देने वाले भगवान शाक्यमुनि शाक्य मुनि भला किस प्रकार प्रजाओं के प्रति द्वेष करने वाले, उनको विमोह में डालने वाले या उनका अकल्याण करने वाले हैं, यह कुछ समझ में नहीं आता। देख लीजिए, चेला तक स्वीकार कर रहा है कि भाई शाक्य मुनि बुद्ध जो है वो कल्याणकारी व्यक्ति थे, ह्यूमनिस्ट थे, मानवतावादी थे, वो तक एक्सेप्ट कर रहा है। शंकर देखिए कितना धूर्त निकल गया। ये धूर्तता होती है, ये धूर्तता कही जाती है। अभी एक बोला था ना एक कि बुद्ध के कारण जो है देश गुलाम बन गया, एक कौन शंकराचार्य था, क्या था, धूर्त। ये धूर्तता होती है इनकी वंशजों, इनके खून में, इनके डीएनए में ना धूर्तता बस गई है। ये लोग सच्चाई नहीं बोलेंगे आपको। मैं कहता हूं कि जब तुम बैठे हो किसी मंदिर पे, किसी ऑफिशियल पोस्ट पे बैठे हो, बड़े पोस्ट पे बैठे हो, तो भाई साहब कभी सच भी तो बोल लिया करो। लोगों को बताओ ना, सच बोलने में इतना डर क्यों लगता है? तो इनकी एक्चुअल में इन लोगों का सारा खेल ही ना धूर्तता से चल रहा है। सच्चाई ये लोग कभी नहीं बोल ही नहीं पाएंगे, पूरी पोल खुल जानी है सच्चाई बोल देंगे तो। चलिए आगे मैं <clears throat> और कुछ पॉइंट दिखा देता हूँ। तो आगे ये लिखते हैं कि ऐसा लगता है कि अभेदवादी अद्वैतवादी शंकर भी सम विषम से <laughs> बरी नहीं थे। देख लिए, खुद इनके चेले ने बोल दिया कि शंकर ही खुद सम विषम, सम विषम तो आप समझ ही रहे होंगे, ठीक है ना, से बरी नहीं थे। मतलब राग द्वेष मोह जो होता है ना, इन-, इनके अंदर द्वेष भरा हुआ था, इससे बरी नहीं थे, अलग नहीं थे। और आरक्षित क्षणों में भी वे गाली भी दे सकते थे। सुन रहे हैं आपने, उनका चेला कह रहा है कि आरक्षित क्षणों में, मतलब कि उम, कुछ ऐसे क्षण होते हैं अलग से जब आप पब्लिक के सामने नहीं हो तो गाली भी दे सकते थे बुद्ध को। इतना ये हरामखोर दुष्ट धूर्त था ये, उनका चेला तक कह रहा है। तो ये वही धूर्त लोग हैं, गालीबाज। आप देखा होगा आपने स्ट्रीम में आते हैं ना, पिछले स्ट्रीम में एक आया था ब्राह्मण धूर्त गाली लिख रहा था, मैंने कहा कि सार्वजनिक पब्लिक प्लेस पे बोल दो, नहीं बोल पा रहा था, पीछे जाके कमेंट में गाली दे रहा है, मुंह से आवाज नहीं निकल रही। वो यही चीज है उनका। देखिए उनका जो उपाध्याय है, डॉक्टर उपाध्याय, वो भी लिख रहा है कि ब्राह्मण लोग अब कैटेगरी पहचान गए, खुद ही ब्राह्मण है उपाध्याय जी, जानते हैं कि हम लोग क्या करते हैं, लिख रहे हैं कि सम विषम से शंकर भी बरी नहीं थे, आरक्षित क्षणों में वे गाली भी दे सकते थे, जो प्राकृत पुरुष के लिए भी योग्य नहीं है। माने ये योग्यता की पहचान नहीं होती, प्राकृत पुरुषों के लिए योग्य नहीं है, गाली दे सकते हैं ये लोग। बुद्ध जीवन की उच्च मनोभूमि से तो उनकी कोई तुलना ही नहीं है। देख लीजिए, ये बात लिखा है पेज 102 से पूर्व पुस्तक में डॉक्टर उपाध्याय ने कि बुद्ध जो हैं उनके उच्च जो मनोभूमि थी उसे तो शंकर कहीं ठहरता ही नहीं है, तुलना ही नहीं की जा सकती है। कितना वो बेहतरीन है, कितना ये घटिया, उनका सोचिए प्रशंसक तक ये बात एक्सेप्ट कर लिया। अब ये तो था अपने देश के जो विद्वान लोग थे इन लोगों की बातें थी। अब थोड़ा विदेशी की अब जब तक नहीं दिखाया जाए, research नहीं दिखाया जाए, तो कुछ लोगों को तो स्ट्रीम भी हजम नहीं होने वाली है। तो स्पेशल मैं दिखा देता हूँ आज मैं। ग्रे, ग्रेगोरी जे डार्लिंग हैं, इन्होंने एक किताब लिखी है, शोध प्रबंध शोध किए हुए हैं।
उन्होंने जो अपनी शोध की है उसका नाम है an evaluation of the Vedantic critique of Buddhism. 1987 में ये चीज आई थी और उसमें उन्होंने कंक्लूजन निकाला था पूरी तरह से वेदांतिक क्रिटिक ऑफ बुद्धिज्म, उसका इन्होंने एवेल्युएशन किया है। इस पर research की थी, शोध की थी ग्रेगोरी जे डार्लिंग। ये जो है ना, ये कंक्लूजन जो लिखे हैं उसका मैं हिंदी अनुवाद यहाँ दिखा रहा हूँ, वो थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा कि भाई इतनी research शोध के बाद से ये जो डिबेट कहा जाता है, क्या इसका कंक्लूजन निकल रहा है। पहला पॉइंट, बौद्धों के सिद्धांतों को अज्ञान के कारण या जानबूझकर शंकर जैसे वेदांतियों ने तोड़ मरोड़ कर पेश किया और उन्हीं गलत मान्यताओं के आधार पर वे बुद्धिज्म का खंडन करने निकल पड़े। सुन लिया आप लोगों ने? जानबूझकर शंकर जैसे वेदांतियों ने तोड़ मरोड़ कर पेश किया, ये है सच्चाई। आज जो धूर्त ये बखेड़ा खड़ा करते हैं ना, कहते हैं नौ बोध हो नौ बोध हो, फर्जी फर्जी जो बातें फैलाते हैं, ये विदेशी तक कह रहा है कि इनके जो गुरु था ना शंकराचार्य, जहां से ब्राह्मणवाद की नींव शुरू हुई थी, वो तक जानबूझ के तोड़ मरोड़ कर पेश किया था। आजकल ये सब कर रहे हैं, उसी धूर्तता डीएनए की औलाद है सब, ये ये समझना पड़ेगा आपको। और उसी मान्यताओं के आधार पर बुद्धिज्म का खंडन करने निकल पड़े। सेकंड पॉइंट, शंकर सर्वास्तिवादियों के वैभाषिक और सौतांत्रिक संप्रदायों के सैद्धांतिक अंतर को न समझ सकने के कारण दोनों को एक मानकर उनका खंडन कर रहे हैं, जो ठीक नहीं है। सुन लिया आपने? भाई साहब, विदेशी तक भी ये कह रहा है कि समझ ही नहीं पा रहे हैं दो संप्रदायों के बीच का अंतर, कुछ भी मान के कुछ का खंडन किए जा रहे हैं जो ठीक नहीं है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, बड़ा मजेदार पॉइंट है ये। ग्रेगोरी जे डार्लिंग जो है ना, इनको थोड़ा सा समझिए। <clears throat> वेदांती शंकर प्रतीत समुत्पाद की अक्सर गलत व्याख्या करते हैं। सुन लिया आपने? इन लोगों को प्रतीत समुत्पाद जिनको भी समझ में नहीं आता है ना, वो इसलिए नहीं समझ में आता है कि उसकी व्याख्या ही वो लोग गलत कर देते हैं। अब यही, यही शंकर भी यही किया था। इन वेदांतियों ने बौद्धों के क्षणिकवाद के सिद्धांत की गलत व्याख्या की है। सुन लीजिए आपने, वेदांतियों ने बौद्धों के क्षणिकवाद के सिद्धांत की गलत व्याख्या की है, आलोचना नहीं की है, खुद ही गलत व्याख्या कर दिए हैं। शंकर ने क्षणिकवाद की अपनी व्याख्या में सौतांत्रिकों के मत की ओर ध्यान ही नहीं दिया है। ये नेक्स्ट पॉइंट देखिए, शंकर ब्रह्मसूत्र 2226 की व्याख्या करते हुए यह सरासर गलत दोष लगाते हैं कि बौद्ध अभाव में भाव की उत्पत्ति मानते हैं। देख लीजिए, गलत आरोप लगाया है, जान नहीं पाया, अपने मन से कुछ भी आरोप लगा दिया। ये बुद्ध, बुद्धिस्ट लोग ऐसा मानते हैं। आज भी ये आते हैं कमेंट सेक्शन में ना बहुत सारे इन आईटी सेल वाले और जो फर्जी फर्जी जो बनते हैं खुद को अपने को धार्मिक और ब्राह्मणवादी बनते फिरते हैं, ये फर्जी आरोप लगाते हैं। वही काम ये किया था। यही धूर्तता है, यही धूर्तता को पहचानना है आपको। इसके बाद से शंकर और रामानुज ने सर्वास्तिवाद के दोनों निरोधों, रामानुज आप समझ रहे हैं, रामानुज जो था ना, जो ग्यारहवीं सदी में द्वैत, विशिष्ट द्वैत की स्थापना किया था और शंकर अद्वैत की स्थापना किया था, और दोनों जो है बुद्ध मार्ग के कटु आलोचक रहे थे। तो शंकर और रामानुज ने सर्वस्तिवाद के दोनों निरोधों, प्रतिसंख्या निरोध और अप्रतिसंख्या निरोध की गलत व्याख्या की है। देखिए वैष्णव मार्ग को भी इसमें ले लिया कि तुम लोग भी नहीं समझ पाए हो, ये तो नहीं समझा वेदांती, वो भी नहीं समझा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, शंकर ने सौतांत्रिकों के आकस्मिक विनाश, जिसे शंकर ने निर्हेतुक विनाश कहा है, कि गलत व्याख्या की है। सुना आपने? झड़ी लगा दूंगा मैं निष्कर्षों की। इतनी research हुई है, इतने पॉइंट सामने आए हैं, एक एक चीज आपको क्लियर हो जाएगा कि कुछ नहीं जानते थे, ऐसे कुछ भी गलत व्याख्या किए जाना है, फर्जी किए जाना है, बोल रहे हैं कि बहुत यहाँ पे गलत है, यहाँ पे गलत है, अरे तुम पहले व्याख्या, व्याख्या तो सही कर लो। आगे ये लिखते हैं, शंकर आदि वेदांतियों ने बुद्धिज्म के आकाश स्पेस संबंधी विचारों को प्रायः गलत रूप में समझा है, उसे वे ठीक तरह से समझ पाने में असमर्थ रहे हैं। सुन लिया आपने? और पॉइंट देख लीजिए, शंकर यह दोष लगाते हैं कि विज्ञानवादी ज्ञेय से ज्ञान को पृथक नहीं मानते, जबकि वास्तविकता यह है कि विज्ञानवादी चित्त माइंड के व्यतिरिक्त बाह्य पदार्थ से इनकार नहीं करते। देखा आपने, जो आरोप लगाता है गलत आरोप लगाता है। विज्ञानवादी कुछ और सोचते हैं, वो कुछ और ही बता रहा है। वेदांतियों ने विज्ञानवादियों की जागृत और स्वप्न अवस्थाओं की गलत व्याख्या की है। देख लीजिए, विज्ञानवादियों की जागृत और स्वप्न अवस्थाओं की भी गलत व्याख्या किया है वेदांती। उन्होंने, मतलब कि शंकर ने, विज्ञानवाद के वासना और आलस्य विज्ञान संबंधी विचारों की भी गलत व्याख्या की है। सुन लिया आपने? और आगे देखते जाइए। शंकर गलत रूप से यह मानकर चलते हैं कि बौद्ध दर्शन में ग्राहक, सब्जेक्ट, ग्राह्य, ऑब्जेक्ट और स्व संविति, सेल्फ इंट्यूशन को पृथक माना जाता है। देखिए ये शुरू में लिख दिया, शंकर गलत रूप से यह मानकर चलते हैं। ये कुछ नहीं जानता था शंकर, अनपढ़ गंवार की तरह था। मैं तो बार बार कहता हूं कि अगर ये पढ़ा लिखा होता तो यूनिवर्सिटी खोलता। बुद्धिस्ट पढ़े लिखे थे तभी तो इतने सारे यूनिवर्सिटीज खोले थे। सत्तर से ज्यादा जो बौद्ध विश्वविद्यालय विदेशों से पढ़ने आए थे, काहे नहीं इन ब्राह्मणों के विश्वविद्यालय में पढ़ने जाते थे। सनातन धर्म था, सनातन धर्म था, वेद आया था, वेद वेदांग उपनिषद की रचना हो गई थी ईसा पूर्व, क्यों नहीं ये कि विदेशी गया इनके स्कूल में पढ़ने के लिए? कुछ नहीं था, सब फर्जी और बेवकूफाना बातें हैं, फर्जी में क्रिएट की गई हैं। बारहवीं, तेरहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं सदी में ये सारी फर्जी बातें क्रिएट की गई हैं। एक भी इनका कुछ नहीं था, सारा का सारा यही बौद्धों का था। ये समझ तक नहीं पाया इन लोगों का सिद्धांत। लोग बोलते हैं आचार्य थे, पढ़ाते थे गुरुकुल में, इनके पास जो है लोग पढ़ने जाते थे। अब ये खाक पढ़ाएगा जिसको नॉर्मल सिद्धांत बुद्ध मार्गियों के किसी भी जो संप्रदाय हैं या उनके जो पार्ट्स हैं उनकी एक एक चीज को सही से नहीं एक्सप्लेन कर पा रहा है किताब में, ये गुरुकुल चलाए होंगे सब कुछ नहीं, इसीलिए तो सबूत नहीं मिलता। अनपढ़ गंवार थे सब, फर्जी चीजें हम लोगों के ऊपर थोपी गई है, आप लोगों को ये बात समझना होगा। इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ इनका एक भी सबूत नहीं मिला है। सही भी बात है कि नहीं मिला है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, वेदांतियों ने विज्ञानवादियों के संस्कारों की कारणता के सिद्धांत को अधूरा और गलत रूप से प्रस्तुत किया है। देख लीजिए, इसको भी गलत रूप से प्रस्तुत किया है। उन्होंने इस बारे में असंग के विचारों की ओर ध्यान ही नहीं दिया है। सुन लीजिए, असंग जो है विज्ञानवादियों के संस्थापक थे, उनकी बात ही नहीं सुन रहा है, अपने मन से कह रहा है कि भाई तुम मान लो। जैसे आते हैं सब कुछ ना मुझसे कहने के लिए कि भाई तुम अपना मान लो, ये हम कह रहे हैं बस तुम मान लो, और फिर हम तुम्हारी आलोचना कर देते हैं। यही किया है इसने। ये देखिए, यह भी स्पष्ट होता है कि इन वेदांतियों ने स्वसंवेदन प्रत्यक्ष के संकल्प की गलत व्याख्या की है। देखा आपने। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, शंकर आदि ने माध्यमिकों के मध्य मार्ग को गलत समझा और वे इनकी व्याख्या करते हुए इसे शून्यवत बना देते हैं, जबकि माध्यमिक शब्द का अर्थ ही यह बताता है कि यह दोनों अतियों को छोड़कर मध्य के मार्ग का प्रतिपादक है। सुन लिया, माध्यमिक मार्ग जो था ना उसको भी ये नहीं समझ पाया था, अपने मन से कुछ भी व्याख्या किए जा रहा है। इन सब के मद्देनजर ये कंक्लूजन बोल रहे हैं, जो ग्रेगरी जो है ना, जो डार्लिंग ग्रेगरी जो हैं वो ये खुद बोल रहे हैं, इन सब के मद्देनजर यही कहा जा सकता है कि शंकर द्वारा बौद्धों की की गई आलोचना अधिकांश में गलत व लक्ष्य भ्रष्ट है। ऐसे में शंकर बुद्धिज्म को नष्ट कैसे कर सकते थे? उन्हें तो बुद्धिज्म के सिद्धांतों की पूरी समझ तक ही नहीं थी। अज्ञानता के आलम में कोई दूसरे का क्या खाक खंडन करेगा? शून्यवादी बौद्धों ने तो शंकर के छक्के ही छुड़ा दिए। सुन लीजिए ये पॉइंट सुन लीजिए, शून्यवादी बौद्धों ने तो शंकर के छक्के ही छुड़ा दिए। वह मैदान से यह कहकर भागे कि मैं शून्यवाद का खंडन करने का सम्मान प्राप्त करने की स्थिति में नहीं हूं। ये लिखा है शंकर भाष्य में, चैप्टर टू का सर्ग टू का थर्टी वन श्लोक देख लीजिए। भाई मैदान से छोड़कर भाग गया था ये। शून्यवादियों ने, शून्यवादी बौद्धों ने शंकर के छक्के छुड़ा दिए थे। वह मैदान से यह कहकर भागे कि मैं शून्यवाद का खंडन करने का सम्मान प्राप्त करने की स्थिति में नहीं हूं। ये शंकर भाष्य में लिखा है, पता नहीं कहाँ है सब वेदांती। कोई वेदांती आया हो तो आके थोड़ा सा बताए हमें भाई कैसे हरा दिया था ये बौद्ध मार्गियों को, कैसे हराया था, आके वेदांती ही बताएगा ना। जब शंकर भा-, भाष्य में वो खुद वेदांत लिख रहा है शंकर कि हम भैया भाग खड़े हुए थे, हिम्मत नहीं थी, उस स्थिति में नहीं थे हम कि उनसे डिबेट कर सकें। अच्छा <clears throat> ब्राह्मणवादियों की खास बात क्या होती है कि ये कितने भी निर्लज हो जाएं, जैसे दयानंद सरस्वती थे, इतनी बार डिबेट में हारे, हर जगह जाते थे डिबेट में हारते थे, फिर भी उनके चेले चपाटे आज भी क्या कहते हैं, डिबेट कर लो, डिबेट कर लो, अब मैं बुलाऊंगा तो आएंगे नहीं। तो इन लोगों की ना गीदड़ की तरह भभकने की आदत होती है। यही गीदड़ भभकी दिया था गंगाधर तिलक ने। बाल गंगाधर का तिलक का तो नाम आपने सुना होगा। ये जो है गीता रहस्य नाम की किताब लिखा था, उसका जो चौथा संस्करण है, हिंदी संस्करण, वो आया था 1924 में। उसके पेज 196 में वो लिखता है, तावदम गर्जंती शास्त्राणि जम्बुका विपिने यथा न गर्जंती महाशक्ति यावदम वेदांत केसरी। मतलब शास्त्र तब तक जंगल में गीदड़ों की तरह शोर मचाते हैं जब तक कि महाशक्तिशाली वेदांत रूपी शेर की दहाड़ नहीं सुनाई पड़ती। मतलब बोल रहा है कि जितने शास्त्र है ना सब गीदड़ की तरह शोर मचाते हैं जब तक कि वेदांत रूपी शेर दहाड़ नहीं सुन, सुनाई पड़ जाता है। मतलब उसकी दहाड़ सुनते ही बाकी शास्त्र जो है चुप हो जाते हैं। ये कह रहा है बाल गंगाधर तिलक। लेकिन इसको पता ही नहीं है कि ये जिसको शेर समझ रहा है वो तो गीदड़ है, ऊपर से खाल पहन के बैठा हुआ है। इसके जवाब में डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात ने लिखा है, मैं सुना देता हूँ इसका ठीक जो इसने श्लोक गाया है, जो श्लोक लिखा है इसने गीता रहस्य में, ठीक इस तरह से होना चाहिए। तावदम गर्जंतीव जम्बुका वेदांत केसरी न गर्जंती महाशक्ति यावदम बौद्ध शून्य सिंह। अर्थात जब तक शून्यवाद रूपी शेर नहीं गरजता, अपने ही वेदांत केसरी कहने वाले गिद्दड़ों की तरह तब तक ही गरजा करते हैं। मतलब समझा, जब तक शून्यवादी बौद्ध रूपी शेर नहीं गरजता तब तक ही ये वेदांत केसरी कहने वाले गीदड़ की तरह गरजते रहते हैं। ये है सच्चाई इन लोगों की। अब ऐसा नहीं है कि जो शंकर था ना, इसकी दूसरे लोग आलोचना किए हैं या बौद्ध लोग आलोचना किए हैं। दरअसल जब बौद्ध थे ही नहीं तब इन लोगों ने इन फर्जी फर्जी किताबों की लिखी थी। और खास तो बात ये थी कि इस पर इतने वो लगे, जो शंकर था ना, इस पर बहुत सारे जो हैं आरोप लगे। धार्मिकों ने, इसके बाद के जो चेले थे ना, इन लोगों ने इसकी खाल खींच ली। मतलब अबौद्ध जो थे ना, उन लोगों ने भी इसकी खाल खींच रखी है। ये देखिए शंकर के अबौद्ध आलोचक, शंकर के दर्शन में कुछ ऐसा है कि जिसका इन्होंने खंडन किया, उन लोगों ने तो शंकर का विरोध व खंडन किया ही, जिनका इन्होंने खंडन नहीं भी किया उन्होंने उससे भी पूरा ज्यादा इसका खंडन कर रखा है। इन दूसरी किस्म वालों ने तो पहली किस्म वालों की अपेक्षा विरोध व खंडन मात्रा में ज्यादा और कटुतर भी किया हुआ है। ये सदियों तक निरंतर शंकर का विरोध करते रहे, जो 20वीं शताब्दी तक बदस्तूर चलता रहा। तो इसमें खूब खंडन हुआ है, जम के खंडन किया गया है। अब आज का जो है ना, मुझे लगता है कि आज कितना हो गया, दो घंटे सवा दो घंटे आई थिंक हुआ है। तो आज का यहाँ पे जो सेशन है उसको मैं रोकता हूँ और आगे नेक्स्ट फिर कभी पार्ट थर्ड लाऊंगा, पार्ट फोर। इसमें तो इतना मटेरियल हो चुका है दोस्तों कि इस पर लगातार भी स्ट्रीम करूं, 10-15 स्ट्रीम कर सकता हूं। इसके एक-एक चीज़ को मैं खोल के रख सकता हूं, इस पर पूरी प्रॉपर स्टडी हुई है। तो।